रहस्य और रोमांच से भरी कहानियाँ, यानी mystery स्टोरीज की क्वीन Agatha Christie को भला कौन नहीं जानता। उनका एक बहुत ही फ़ेमस नॉवल है हिकरी डिकरी डॉक। इस नॉवल के दो भाग आप हिंदी में पहले ही सुन चुके हैं। आज के वीडियो में आप सुनेंगे हिकरी डिकरी डॉक का तीसरा भाग। पहले के दो भाग अगर आपने नहीं सुने हैं तो उन्हें सुनने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें। तो आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं हिकरी डिकरी डॉक का भाग तीन। अध्याय दस। मिस टॉमलिंसन देखने में गंभीर किस्म की लड़की थी, जिसकी उम्र सत्ताईस साल थी। उसके बाल सफ़ेद थे, सामान्य कद काठी और मुँह थोड़ा ऊपर की ओर उठा हुआ था। जी इंस्पेक्टर, कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? उसने बैठते हुए कहा। क्या आप इस ट्रेजिक घटना के बारे में मेरी कुछ मदद कर सकती हैं, मिस टॉमलिंसन? इंस्पेक्टर ने पूछा। ये तो बहुत ही दुखदाई बात हुई है। हमें तो यही सोचकर बहुत बुरा लग रहा था कि सीलिया ने आत्महत्या कर ली है, लेकिन अब तो लग रहा है कि शायद ये हत्या है। इंस्पेक्टर शार्प ने कहा। ये बात तो हम पक्के तौर पर कह सकते हैं मिस कि उसने जहर खुद नहीं खाया था। क्या आप बता सकती हैं कि वो जहर कहाँ से आया होगा? जहाँ ने सिर हिलाया और बोली, मुझे लगता है वो सेंट कैथरीन हॉस्पिटल से आया था जहाँ वो काम करती है, लेकिन फिर उससे तो यही लगता है कि उसने आत्महत्या की है, क्योंकि खुद सीलिया के अलावा भला वहाँ से जहर और कौन ला सकता था। इंस्पेक्टर ने तीखे स्वर में कहा, कई लोग ला सकते थे अगर उन्होंने लाने का तय कर ही लिया हो तो, और अगर ऐसा था तो आप भी ला सकती थी मिस टॉमलिंसन। अगर आपने ऐसा करना चाहा हो तो आप भी निश्चित तौर पर ऐसा कर सकती थी। ये आप क्या बकवास कर रहे हैं इंस्पेक्टर? जिया की आवाज़ में गुस्सा था। ये बताइए मिस कि आप दवाखाने में अक्सर जाती थीं कि नहीं? हाँ जाती थी, लेकिन मैं वहाँ अपनी दोस्त माइल्ड्रेड कैरे से मिलने जाया करती थी। मैंने तो कभी सपने में भी इस बारे में नहीं सोचा कि मैं जहर वाली ड्रॉर के साथ छेड़छाड़ करूँ। लेकिन आप ऐसा कर तो सकती थी मिस। मान लीजिए कि आपकी दोस्त कोई सामान तैयार करने में लगी हो और दूसरी लड़की मरीजों को देखने वार्ड में गई हो। अक्सर ऐसा होता है कि सामने के कमरे में दो ही दवा तैयार करने वाले होते हैं। आप वहाँ यूँ ही टहलते हुए पहुँच गई हों और उन दराजों के पास चली गई हों जहाँ बॉटल्स रखी होती हैं। आपने एक बॉटल निकालकर अपनी जेब में रख ली हो और उन दोनों दवा तैयार करने वालों को इस बात का पता ही ना चला हो कि आपने क्या कर दिया है। जहाँ की आवाज़ में गुस्सा और तीखापन दोनों थे। आपने जो कहा इंस्पेक्टर शार्प, मैं उसका पूरी तरह से विरोध करती हूँ। आप मेरे ऊपर बहुत ही भद्दा आरोप लगा रहे हैं। ये आरोप नहीं है मिस टॉमलिंसन, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको मेरी बात को गलत तरीके से नहीं समझना चाहिए। आपने मुझसे ये कहा था कि आपके लिए ऐसा करना संभव नहीं था और मैं आपको सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसा कर पाना आपके लिए संभव था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपने वाकई ऐसा किया है। आखिरकार आपको ऐसा करने की भला क्या ज़रूरत थी? जी हाँ बिल्कुल इंस्पेक्टर, मैं सीलिया की दोस्त थी, मुझे भला ऐसा करने की क्या ज़रूरत थी? और फिर मेरे और उसके बीच में कोई झगड़ा भी नहीं था। मैं तो उसे बहुत पसंद करती थी। इंस्पेक्टर ने सवाल किया, क्या आपके पास इस बात की कोई वजह है कि आपको ये लगे कि घर में जो चोरियाँ हुई थीं वो सीलिया ने ही की थीं? नहीं, बिल्कुल नहीं इंस्पेक्टर। मुझे तो अपने जीवन में इतनी हैरानी और किसी बात पर नहीं हुई थी। मुझे तो हमेशा ये लगता था कि सीलिया बहुत ऊँचे सिद्धांतों वाली लड़की थी। मैं तो सपने में भी ऐसा नहीं सोच सकती थी कि वो ऐसा कुछ कर सकती है। इंस्पेक्टर ने उसे ध्यान से देखते हुए कहा, ज़ाहिर है जिनको क्लेप्टोमेनिया होता है वो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाते, है ना? जिया के होठ और भी भिंच गए। वो कड़े स्वर में बोली, देखिए इंस्पेक्टर शार्प, मेरे ख्याल थोड़े पुराने ढंग के हैं और मेरा ये मानना है कि चोरी चोरी ही होती है। तो आपको ये लगता है मिस कि सेलिया ने इसलिए चीज़ों की चोरी की क्योंकि वो उनको लेना चाहती थी? जी हाँ, मुझे बिल्कुल ऐसा ही लगता है। यानी वो असल में बेईमान थी। जी हाँ इंस्पेक्टर, मुझे ऐसा ही लगता है। लेकिन मिस, इसी बात की वजह से तो सारी चीज़ों का अंत अच्छा रहा और मिस ऑस्टिन की शादी की शहनाई बजने की भी नौबत आ गई। जहाँ ने थोड़ी क्रूरता से जवाब दिया, जाहिर है जो कॉलिन मैकनैब ने किया उससे किसी को हैरानी नहीं हुई। मुझे पक्के तौर पर यह लगता है कि वो नास्तिक था और कभी विश्वास न करने वाला, मजाक उड़ाने वाला और एक दुखी आत्मा था। वो हर किसी से रुखाई से पेश आता था। मुझे तो लगता है वो कम्युनिस्ट है। उसने सीलिया का समर्थन किया और वो भी चोरी जैसी चीज के लिए। इंस्पेक्टर शार्प ने कहा, लेकिन फिर भी ये तो आपको मानना ही पड़ेगा कि मिस ऑस्टिन ने इल्ज़ाम खुद आकर अपने ऊपर लिया था। जी हाँ, लेकिन तब जब उसके बारे में पता चल गया था। किसको उसके बारे में पता चल गया था? अरे जब वो आए थे ना, वो क्या नाम था उनका, मिस्टर Poirot, तब। लेकिन आपको ये कैसे लगा मिस कि मिस्टर Poirot को पता चल गया था? उन्होंने ऐसा कहा तो नहीं था, उन्होंने तो बस पुलिस को बुलाने की बात की थी। लेकिन ये भी तो हो सकता है इंस्पेक्टर कि मिस्टर Poirot ने सीलिया को कहा हो कि उनको पता चल गया है। उसको बात समझ में आ गई होगी कि अब उसका खेल खत्म हो गया और उसने दौड़कर इल्ज़ाम अपने ऊपर ले लिया। और मिस एलिजाबेथ के कागजों पर इंक के बारे में आपका क्या कहना है? क्या उसने उसके बारे में भी कबूल किया था? जी वो तो मुझे नहीं पता इंस्पेक्टर, लेकिन मेरे ख्याल से किया होगा। आपका ख्याल बिल्कुल गलत है मिस टॉमलिंसन। उसने साफ तौर पर इस बात से इनकार किया था कि उसने ऐसा कुछ किया है। अच्छा ये बताइए, क्या आपको लगता है कि ये काम नाइजल चैपमैन का हो सकता है? जी नहीं इंस्पेक्टर, मुझे नहीं लगता कि ये नाइजल ने किया होगा। मुझे लगता है कि ये एकेबिम्बो हो सकता है। ये सारे काले लोग एक दूसरे से बहुत जलते हैं और बड़े ही पागल किस्म के होते हैं। आपकी बात काफ़ी इंटरेस्टिंग है मिस टॉमलिंसन। अच्छा ये बताइए, आपने आखिरी बार सीलिया ऑस्टिन को कब देखा था? जी शुक्रवार की रात डिनर के बाद। आप दोनों में से सोने पहले कौन गया था, वो या आप? जी मैं गई थी। आप कॉमन रूम से निकलने के बाद उसके कमरे में उससे मिलने नहीं गई थी? जी नहीं। और आपको इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं है कि उसकी कॉफ़ी में मॉर्फिया किसने मिलाया था? जी नहीं, मुझे कुछ नहीं पता।
आपने घर में या किसी के कमरे में मॉर्फिया देखा था? जी नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। आपको ऐसा नहीं लगता? इस बात से आपका क्या मतलब है, मिस टॉमलिंसन? वो दरअसल मैं यूं ही कुछ सोच रही थी। मजाक मजाक में हम लोगों की शर्त लगी थी। कैसी शर्त? जी, वो क्या है, दो तीन लड़के बहस कर रहे थे, हत्या और उसको करने के तरीकों को लेकर, खास करके जहर के बारे में। और ये बातचीत किन किन लोगों के बीच हो रही थी मिस? जी, मेरे ख्याल से इसकी शुरुआत कॉलिन और नाइजल ने की थी, फिर इसमें लेन बैटिसन और पेट्रिशिया भी शामिल हो गए थे। आप मुझे अच्छी तरह से याद करके बताइए मिस कि उस टाइम कौन कौन वहाँ था और क्या क्या बातें हुई थीं, बहस किस तरह से आगे बढ़ी थी। जिया ने एक पल के लिए सोचा और फिर बोलना शुरू किया। इंस्पेक्टर, मेरे ख्याल से इसकी शुरुआत हुई थी जहर देकर मार देने के बारे में बातचीत से। इसमें ये बात हो रही थी कि असली मुश्किल होती है जहर को हासिल करना, और आम तौर पर हत्यारे का पता जहर को बेचने या उसको पाने के कारण चल जाता है। और नाइजल का ये कहना था कि ऐसा ज़रूरी नहीं है। उसने कहा कि वो तीन ऐसे अलग अलग तरीकों के बारे में सोच सकता है जिनके माध्यम से कोई जहर प्राप्त कर सकता है और किसी को इस बात का पता भी नहीं चले कि उसके पास जहर है। तब लेन बैटसन ने कहा कि ये बेकार की बात है। तो नाइजल ने कहा कि नहीं, वो अपनी बात को प्रूव कर सकता है। पैट ने भी नाइजल की हाँ में हाँ मिलाई। उसने ये कहा कि लेन या नाइजल में से कोई भी जब चाहे हॉस्पिटल से जहर ला सकते हैं और सेलिया भी। और नाइजल ने कहा कि उसके कहने का ये मतलब नहीं था। उसने कहा कि अगर सेलिया ने दवाखाने से जहर लिया तो ये किसी ना किसी की नॉलेज में आ जाएगा, देर सवेर उसकी खोज होगी और तब ये पता चल जाएगा कि जहर गायब है। इस बात पर पैट ने कहा कि नहीं, अगर वो शीशी निकाल कर उसमें से थोड़ा सा जहर निकाल ले और फिर उसमें कोई और चीज़ भर दे तो किसी को पता नहीं चलेगा। इस बात पर कॉलिन हंसने लगा और उसने कहा कि इसमें मरीज की तरफ से कोई गंभीर शिकायत आ सकती है। लेकिन नाइजल ने कहा कि उसका मतलब इससे बिल्कुल नहीं था, वो तो कुछ दूसरे ही खास मौकों की बात कर रहा था। उसने कहा कि वो खुद, जिसकी पहुंच ना तो किसी डॉक्टर तक है और ना ही किसी दवा देने वाले तक, तब भी वो खुद तीन अलग अलग तरीकों से तीन अलग अलग तरह के जहर प्राप्त कर सकता है। तब लैन बैटसन ने पूछा कि वो तरीके कौन से हैं, तो नाइजल ने कहा कि मैं अभी तुम्हें नहीं बता सकता, लेकिन मैं इस बात पर शर्त लगा सकता हूँ कि तीन हफ्ते के अंदर मैं तीन अलग अलग तरह के जहर के सैंपल्स ला सकता हूँ। फिर लेन बैटसन ने कहा कि वो पाँच पाउंड की शर्त लगाता है कि नाइजल ऐसा नहीं कर पाएगा। इंस्पेक्टर ने बड़ी ही बेचैनी से पूछा, फिर क्या हुआ? कुछ टाइम के लिए तो हम सब ये बात भूल सी गए। फिर एक दिन शाम को कॉमन रूम में नाइजल ने कहा, ये देखो दोस्तों, मैंने अपनी बात को प्रूव कर दिया आखिर। और फिर उसने मेज़ पर तीन चीज़ें हमारे सामने रख दी, ह्योसाइन टैबलेट की एक ट्यूब, एक बॉटल टिंचर और एक छोटी सी बॉटल मॉर्फिन टार्ट्रेट। इंस्पेक्टर तेज़ी से बोल पड़ा, मॉर्फिन टार्ट्रेट, क्या उसके ऊपर लेबल लगा हुआ था? जी हाँ, उसके ऊपर सेंट कैथरीन हॉस्पिटल लिखा हुआ था। मुझे अच्छी तरह से याद है क्योंकि मेरी नज़रें उसके ऊपर ठहर सी गई थीं। और बाकी दोनों बॉटल्स पर? उन पर मैंने ध्यान नहीं दिया इंस्पेक्टर, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है वो हॉस्पिटल से नहीं लिए गए थे। अच्छा ठीक है, फिर क्या हुआ? जाहिर है उसके बाद उस बात को लेकर काफ़ी चर्चा हुई और फिर लेन बैटिसन ने कहा, अच्छा आप चलो, अगर तुमने कोई खून किया तो इसकी वजह से जल्दी ही तुम्हारा पता चल जाएगा। इस पर नाइजल ने कहा, किसी को ज़रा भी शक नहीं होगा, मैं एक आम आदमी हूँ, मेरा किसी भी हॉस्पिटल या क्लिनिक से कोई लेना देना नहीं है और कोई एक पल के लिए भी मुझे इस सबसे जोड़ नहीं पाएगा। मैंने इसे काउंटर से नहीं खरीदा है। इस पर कॉलिन ने कहा, हाँ तुम वाकई ऐसा तो नहीं कर सकते, कोई भी दवा का दुकानदार बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के इन तीनों दवाइयों में से एक भी नहीं देगा। उसके बाद थोड़ी देर और बहसबाजी होती रही और फिर आखिर में लेन ने कहा कि वो शर्त के पैसे दे देगा, लेकिन अभी नहीं दे सकता क्योंकि इस समय उसके पास पैसे नहीं हैं। लेकिन उसने ये स्वीकार किया कि नाइजल ने जो कहा था वो करके दिखा दिया। फिर उसने पूछा कि बाकी सब तो ठीक है, अब इन जहर की बॉटल्स का क्या करना है? तब नाइजल ने मुस्कुराते हुए कहा कि इससे पहले कि कोई दुर्घटना हो जाए हमें इनसे पीछा छुड़ा लेना चाहिए, और उसने उन तीनों जहरों को आग के हवाले कर दिया। और उन शीशियों का क्या हुआ? इंस्पेक्टर ने पूछा। जी मुझे नहीं पता कि उन बॉटल्स का क्या हुआ, मेरे ख्याल से तो डस्टबिन में ही फेंक दिया गया होगा, लेकिन जहर को नष्ट कर दिया गया था। क्या आप पक्के तौर पर यह बात कह सकती हैं? जी हाँ, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था, ये बात हंड्रेड परसेंट पक्की है। और ये सारी बातें हैं कब की? जी मेरे ख्याल से करीब पंद्रह दिन पहले की। ठीक है, थैंक यू मिस टॉमलिंसन, अब आप जा सकती हैं। उसके जाने के बाद इंस्पेक्टर कुछ पल तक सोचते रहे। फिर उन्होंने नाइजल चैपमैन को फिर से बुलवाया। उसके आने पर उन्होंने कहा, मुझे अभी अभी ज्यां टॉमलिंसन ने एक मज़ेदार बात बताई है। ओह, वो प्यारी लड़की ज्यां टॉमलिंसन आपके दिमाग में किसके खिलाफ जहर भर रही थी इंस्पेक्टर? क्या मेरे खिलाफ? वो जहर की बात कर रही थी मिस्टर चैपमैन, और उसका ताल्लुक आपसे है। जहर और मैं? कैसी बातें कर रहे हैं आप इंस्पेक्टर? क्या आप इस बात से इनकार करेंगे मिस्टर चैपमैन कि कुछ हफ्ते पहले आपकी मिस्टर बैटिसन से इस बात को लेकर शर्त लगी थी कि आप किसी ऐसे तरीके से जहर ला सकते हैं जिसका किसी को सुराग नहीं मिल सकता? नाइजल को अचानक सब याद आ गया। अच्छा वो, हाँ वो तो हुआ था, लेकिन मज़े की बात यह है कि मैंने ऐसा कभी भी नहीं सोचा था। मुझे तो ये भी याद नहीं कि ज्यां वहां पर मौजूद थी। हम लोग यूं ही इस बारे में बातें कर रहे थे। कॉलिन और लेन बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, तो मैंने कहा कि अगर कोई चाहे तो ऐसा काम आसानी से कर सकता है। असल में मैंने ये कहा था कि मैं तीन अलग अलग तरीकों से ये काम कर सकता हूँ।
और मैंने उनको अपनी बात साबित भी करके दिखा दी थी। वो तीन अलग अलग तरीके क्या थे मिस्टर चैपमैन? इंस्पेक्टर ने पूछा। नाइजल कुछ पल के लिए सोच में पड़ गया, फिर बड़े ही सधे स्वर में बोला, मैं अच्छी तरह से समझ रहा हूँ इंस्पेक्टर कि इन सब बातों को पूछने में आपका क्या मतलब है। आप मेरे ऊपर सीलिया को जहर देने का शक कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको साफ साफ बता दूं कि हालांकि मैंने जो किया वो कानूनन गलत था, इस बात में कोई शक नहीं है, और आप चाहें तो मुझे उसके लिए पकड़ भी सकते हैं, लेकिन जहर को लेकर आने के अलावा मैंने और कोई गलत काम नहीं किया है। और फिर ये एक हत्या का मामला है, और अगर मेरे कुछ बताने से सीलिया की हत्या के मामले पर कोई रोशनी पड़ती है तो मैं ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि मेरे लिए डरने की कोई बात ही नहीं है, क्योंकि मैंने कोई हत्या या कोई गलत काम नहीं किया है। तो फिर बताइए कि वो तीन तरीके क्या थे जिनसे आपने जहर हासिल किए थे? इंस्पेक्टर ने पूछा। जी हाँ, मैं आपको सारी बातें सिलसिलेवार बताता हूँ। देखिए, हम हमेशा अखबारों में पढ़ते रहते हैं कि डॉक्टरों की कार से खतरनाक दवाइयाँ गायब हो रही हैं। लोगों को इस बारे में चेतावनियाँ भी दी जा चुकी हैं। तो इससे मुझे एक बहुत ही आसान तरीका ये सूझा कि गांव में जाकर किसी डॉक्टर का पीछा करूं, मौका मिलते ही उसकी कार को खोलूं, डॉक्टर के सामान को चेक करूं और जो मुझे चाहिए वो ले लूं। गांवों में डॉक्टर हमेशा अपने साथ अपना मेडिकल बॉक्स लेकर घर में नहीं जाते। ये इस बात के ऊपर निर्भर करता है कि वो किस तरह के मरीज को देखने जा रहे हैं। इसको तरीका नंबर एक कह सकते हैं। मुझे तीन डॉक्टरों का पीछा करना पड़ा, तब जाकर एक काम का डॉक्टर मिला जो काफ़ी लापरवाह किस्म का था। बस मेरा काम बड़ी ही आसानी के साथ हो गया। कार एक फार्म हाउस के बाहर सुनसान जगह पर खड़ी थी। मैंने दरवाज़ा खोला, उसका बॉक्स चेक किया और उसके अंदर से हायोसाइन हाइड्रोब्रोमाइड निकाल लिया। बस। ओह अच्छा, ये बताओ दूसरा तरीका क्या था? इंस्पेक्टर ने पूछा। दूसरे तरीके के लिए मुझे सीलिया को थोड़ा सा चढ़ाना पड़ा। उसको बिल्कुल भी संदेह नहीं हुआ। मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो थोड़ी बेवकूफ़ किस्म की लड़की थी। मैंने उससे डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन लिखने के बारे में थोड़ी बात की और उससे कहा कि वो मेरे लिए टिंचर डिजिटलिन के लिए उस तरह से प्रिस्क्रिप्शन लिख दे जिस तरह से डॉक्टर लिखते हैं। उसने बिना कुछ सोचे समझे लिख दिया। उसके बाद मैंने टेलीफोन डायरेक्टरी में London के एक बहुत ही दूर दराज जिले में रहने वाले एक डॉक्टर का नाम ढूंढा और साइन की जगह उसके नाम के इनिशियल्स लिख दिए। उसको लेकर मैं London के एक भीड़ भरे इलाके में किसी दवा की दुकान पर गया। उस दुकानदार के इस डॉक्टर के नाम से परिचित होने की ज़रा भी संभावना नहीं थी और उस प्रिस्क्रिप्शन की वजह से मुझे बिना किसी परेशानी के वो मिल गया जो उसमें लिखा हुआ था। ये दवाई बड़ी संख्या में दिल के मरीजों के लिए लिखी जाती है और मैंने वो प्रिस्क्रिप्शन होटल के कागज़ पर लिखवाया था। वाह, बहुत बढ़िया। और तीसरा तरीका क्या था तुम्हारा? इंस्पेक्टर ने तीखे स्वर में पूछा। आपकी आवाज़ से ऐसा लग रहा है इंस्पेक्टर कि मैं अपने आप को अलग अलग तरह के इल्ज़ामों में फंसाता जा रहा हूँ। अच्छा ये तो बताइए, कि मेरे ऊपर कौन कौन से मामले लागू हो सकते हैं? पहला, खुली गाड़ी से दवाओं की चोरी, फिर जाली प्रिस्क्रिप्शन बनाना। नाइजल ने उसे बीच में ही टोकते हुए कहा, लेकिन ये जाली काम नहीं था इंस्पेक्टर। मेरा मतलब है मैंने उसके बदले में किसी तरह का पैसा नहीं कमाया और ना ही वो असल में किसी डॉक्टर के सिग्नेचर की नकल थी। मान लीजिए मैं एक प्रिस्क्रिप्शन लिखता हूँ और उसके नीचे एच आर जेम्स लिख देता हूँ, तो आप ये तो नहीं कह सकते कि मैं किसी खास एच आर जेम्स नाम के आदमी के साइन की नकल कर रहा हूँ। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना कि मैं क्या कह रहा हूँ? और वैसे भी मैं आपको बता दूँ कि अगर मैंने एक छोटी सी शर्त लगा ली तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं हत्यारा बन गया। मुझे किसी को तकलीफ पहुंचाने जैसे काम बिल्कुल पसंद नहीं है और हत्या तो जानवरों जैसा भयानक काम है। बेचारी सीलिया इस लायक नहीं थी कि कोई उसका खून कर दे। मैं सिर्फ आपकी मदद करने के लिए आपको ये सब बता रहा हूँ। इंस्पेक्टर ने बड़े ही आराम से कहा, ये देखना पुलिस का काम है कि वो किस बात को किस तरह से लेते और समझते हैं। आपकी बात को हल्के फुल्के मजाक के तौर पर लेना है या गैर जिम्मेदार व्यवहार के तौर पर, ये मैं खुद देख लूंगा। अब फटाफट मुझे तीसरे तरीके के बारे में बताइए। नाइजल ने कहा, तीसरा तरीका बाकी दोनों से खतरनाक था इंस्पेक्टर, लेकिन साथ ही ये सबसे मज़ेदार भी था। देखिए, मैं कभी कभी सीलिया से मिलने दवाखाने में जाता था, इसलिए मैं वहाँ के हालात को जानता था। असल में पिछले छः महीने से मैं सीलिया के दवाखाने में नहीं गया था। मुझे ये पता था कि वो सवा ग्यारह बजे हमेशा पीछे एक कमरे में कॉफ़ी और बिस्किट के लिए जाया करती थी। लड़कियां बारी बारी से जाती थीं, एक बार में दो। वहाँ एक नई लड़की आई थी जो जाहिर है मुझे नहीं पहचानती थी। तो मैंने जो किया वो ये था, मैं दवा खाने में गया, लेकिन सफ़ेद कोट पहनकर और गले में स्टेथोस्कोप डालकर। वहाँ बस एक ही नई लड़की थी और वो भी बाहर वाले मरीजों की तीमारदारी में लगी हुई थी। मैं अंदर घुस गया और सीधा जहर वाली दराज के पास चला गया। वहाँ से मैंने एक बॉटल निकाली और फिर आगे जाकर उस लड़की से पूछा कि क्या उसके पास एड्रेनालाइन है। उसने कहा हाँ है। फिर मैंने उससे कहा कि क्या उसके पास वेजनिन की गोली है, क्योंकि मुझे हैंगओवर हो रहा है। मैंने उससे गोली ली, उसे खाया और फिर टहलता हुआ वापस आ गया। उसे इस बात पर ज़रा भी शक नहीं हुआ कि मैं ना तो डॉक्टर था और ना ही मेडिकल का स्टूडेंट। ये बच्चों के खेल जैसा था। सीलिया को भी कभी इस बारे में पता नहीं चल पाया कि मैं वहां कभी गया भी था। इंस्पेक्टर की आंखें चौड़ी हो गईं। स्टेथोस्कोप? तुम्हें स्टेथोस्कोप कहाँ से मिला था? नाइजल मुस्कुराया और बोला, वो लेन बैटिसन का था, मैंने उसे उड़ा लिया था। इसी घर से? जी हाँ। ओह, तो स्टेथोस्कोप के गायब होने की कहानी ये थी। उसे सीलिया ने नहीं बल्कि तुमने चुराया था। जी हाँ, मैंने ही उसे लिया था। आपको क्या लगता है क्लेप्टोमेनिया का कोई मरीज कभी स्टेथोस्कोप चुराएगा? ऐसा कभी नहीं होता इंस्पेक्टर। अच्छा ये बताओ कि तुमने उसके बाद उसके साथ क्या किया? मैंने उसे बेच दिया था इंस्पेक्टर। लेकिन तुम उसे बैटिसन को वापस भी तो दे सकते थे।
जी हाँ, दे सकता था, लेकिन फिर ऐसा करने में मुझे सारी बात उनको बतानी पड़ती जो मैं बताना नहीं चाहता था। लेकिन मुझे भी इस बात का एहसास था कि मैं उसके साथ गलत कर रहा हूँ, इसीलिए मैं उसी शाम उसको बाहर लेकर गया था और मैंने उसे पार्टी भी दी थी। आप निहायत ही गैर जिम्मेदार किस्म के इंसान हैं मिस्टर चैपमैन, नाइजल ने बिना उसकी बात से प्रभावित हुए मुस्कुराते हुए कहा। अरे इंस्पेक्टर, आपको उन लोगों के चेहरे देखने चाहिए थे जब मैंने टेबल पर वो तीनों दवाएं रखते हुए कहा कि मैं बिना किसी की जानकारी में आए उन्हें उड़ा पाने में सफल रहा हूँ। यानी आप मुझसे ये कह रहे हैं मिस्टर चैपमैन कि आप किसी को भी तीन अलग अलग तरह के जहरों से मार सकते थे और फिर भी आपके बारे में किसी को पता नहीं चलता। नाइजल ने नामे सिर हिलाया और बोला, ऐसी कोई बात नहीं है इंस्पेक्टर। असली बात यह है कि ये सारे जहर पंद्रह दिन पहले ही नष्ट कर दिए गए थे। ये तो आपको लगता है मिस्टर चैपमैन, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि ये बात गलत हो। ये बताइए कि ये चीज़ें आपके पास कुल कितने दिन तक रही थीं? नाइजल ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया, हायोसाइन का ट्यूब मेरे ख्याल से करीब दस दिनों तक मेरे पास था और मॉर्फिन कुछ चार दिन तक, और टिंचर डिजिटलिन तो उसी दोपहर को मेरे पास आया था। आपने उन दोनों जहरीली चीज़ों को कहाँ रखा हुआ था? मैंने उनको अपनी एक ड्रॉर में सॉक्स के नीचे छिपा कर रखा था इंस्पेक्टर। क्या किसी को इस बात का पता था कि आपने ऐसी चीज़ें वहां रखी हुई हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। नाइजल की आवाज़ में हल्की सी झिझक थी जिसके ऊपर इंस्पेक्टर का ध्यान गया, लेकिन उस समय उसने उस बात पर जोर नहीं दिया। उसने अगला सवाल किया, क्या आपने किसी को बताया था कि आप क्या कर रहे थे, यानी अपने तरीकों के बारे में, कि आप किस तरह से इन चीज़ों को पाने की कोशिश कर रहे थे? जी नहीं, कम से कम मैंने तो नहीं बताया था। कम से कम का क्या मतलब है मिस्टर चैपमैन? जी असल में बात यह है इंस्पेक्टर कि मैं पैट को बताने वाला था, लेकिन फिर मुझे लगा कि वो मुझे इस काम के लिए मना करेगी। वो बहुत ही सख्त किस्म की है, इसीलिए मैंने उसको बताने का इरादा छोड़ दिया। आपने उसको ये नहीं बताया कि आपने डॉक्टर की कार से जहर चुराया था या फिर उस प्रिस्क्रिप्शन के बारे में या फिर हॉस्पिटल से मार्फिया लेने के बारे में? असल में इंस्पेक्टर, मैंने उसे डिजिटलिन के बारे में बताया था कि मैंने प्रिस्क्रिप्शन लिखकर दवा की दुकान से बॉटल खरीद ली थी और ये भी कि मैं डॉक्टर बनकर हॉस्पिटल में घुस गया था। लेकिन मुझे ये कहते हुए अफसोस होता है कि पैट को इन बातों से कोई हैरानी नहीं हुई। हाँ, मैंने उसे कार से सामान चुराने के बारे में नहीं बताया था। मुझे लगा कि उसे इस बात से तो गुस्सा आ जाएगा। आपने उससे ये कहा था कि बाजी जीत जाने के बाद आप इन जहरों को नष्ट कर देंगे? जी हाँ, यही कहा था और वो इस बात से दुखी थी। लगातार इस बात पर जोर दे रही थी कि मैं उन चीज़ों को वापस दे आऊं या इसी तरह की और बातें कह रही थी। ये सारी बातें आपको खुद नहीं सुझाई दी थी? इंस्पेक्टर ने पूछा। बिल्कुल भी नहीं।
ये बात तो मेरे लिए जानलेवा साबित होती और मैं कहीं का नहीं रहता। इसीलिए हम तीनों ने सारा जहर आग के हवाले कर दिया था और उसे टॉयलेट में बहा दिया था। किसी को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ। क्या आपके दिमाग में कभी ये ख्याल नहीं आया मिस्टर चैपमैन कि आपने उस सारे जहर को जहां रखा था, हो सकता है किसी ने आपको उसे वहां रखते हुए देख लिया हो या किसी को वो बाय चांस मिल गया हो और किसी ने मॉर्फिया की बोतल से जहर निकालकर उसके भीतर कुछ और भर दिया हो? नाइजल की आंखें चौड़ी हो गईं। हे भगवान, बिल्कुल नहीं। मुझे तो इस तरह की कोई बात कभी सुझाई नहीं दी। मुझे तो आपकी बात पर यकीन ही नहीं हो रहा है इंस्पेक्टर। लेकिन ऐसा होना पूरी तरह से संभव है मिस्टर चैपमैन। मुझे नहीं लगता इंस्पेक्टर कि किसी को इसके बारे में पता चला होगा। आपको क्या लगता है क्या नहीं, उस बात को फिलहाल छोड़ दीजिए। मुझे ये बताइए कि वो कौन कौन से स्टूडेंट हैं जो आपके कमरे में कभी भी आ जा सकते हैं। जी, मैं कमरा लेन बैटिसन के साथ शेयर करता हूँ। ज़्यादातर लड़के उस कमरे में कभी ना कभी आ चुके हैं, लेकिन जाहिर है लड़कियों में से कोई नहीं। लड़कियों से ये उम्मीद की जाती है कि वो लड़कों के बेडरूम की तरफ ना आए। उनसे ये आशा नहीं की जाती है, लेकिन मेरे ख्याल से वो ऐसा कर तो सकती हैं। जी हाँ, कर तो सकती हैं। दिन के वक्त तो कोई भी आ सकती है, जैसे कि दोपहर में। उस समय यहाँ घर में कोई भी नहीं होता है। क्या मिस लेन आपके कमरे में कभी आई हैं? मुझे उम्मीद है इंस्पेक्टर कि आपका मतलब वो नहीं है जो आपकी आवाज़ से लग रहा है। पैट मेरे कमरे में कभी कभी आती है, उन सॉक्स को बदलने के लिए जिनको वो रफू करके लाती है। बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। थोड़ा आगे झुकते हुए इंस्पेक्टर ने कहा, तब तो ऐसा ही लगता है मिस्टर चैपमैन कि वो आदमी जिसने बॉटल से थोड़ा सा जहर निकालकर उसकी जगह कुछ और रख दिया था, वो आप खुद ही थे। नाइजल का चेहरा काला पड़ गया और जबड़े भिंच गए। उस लड़की को दुनिया से हटाने का मेरे पास कोई कारण नहीं था इंस्पेक्टर, और मैंने ये नहीं किया है। लेकिन मैं ये अच्छी तरह समझ गया हूँ कि आप ज़बरदस्ती इस इल्ज़ाम को मेरे ऊपर थोपना चाहते हैं। अध्याय ग्यारह। शर्त की बाजी और जहर को नष्ट कर देने की कहानी की पुष्टि लेन बैटिसन और कॉलिन मैकनैब ने भी की। इंस्पेक्टर ने सभी के जाने के बाद कॉलिन को रोक लिया और कहा, मैं आपकी मदद करने के बजाय आपकी तकलीफ को और नहीं बढ़ाना चाहता। मैं ये समझ सकता हूँ कि इस बात का आपके लिए क्या मतलब है कि आपकी मंगेतर का कत्ल उसी रात हो गया जिस रात आपकी सगाई हुई। कॉलिन ने चेहरे पर सख्ती लाते हुए कहा, मुझे नहीं लगता कि आपको इन सब बातों में दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत है इंस्पेक्टर। मेरी भावनाओं के लिए आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। आप मुझसे वो सवाल पूछिए जो इस मामले में काम के हों। ठीक है, ये बताइए मिस्टर मैकनैब कि क्या आपने इस बात के ऊपर अच्छी तरह से विचार किया था कि सीलिया ऑस्टिन के व्यवहार के पीछे कोई मनोवैज्ञानिक कारण था? कॉलिन ने जवाब दिया, इसमें तो कोई संदेह है ही नहीं। क्या आप चाहते हैं कि मैं इसके पीछे की थ्योरीज को आपको समझाऊं? नहीं नहीं, इंस्पेक्टर ने जल्दी से कहा, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। असल में इंस्पेक्टर, उसका बचपन बहुत ही दुखद था और इसी कारण उसके अंदर एक तरह का भावनात्मक खालीपन पैदा हो गया। इंस्पेक्टर शार्प एक दुखी बचपन की कहानी को सुनने में जरा भी इंटरेस्टेड नहीं था। उसने बात बदलते हुए अगला सवाल किया, क्या आप उसके प्रति काफ़ी समय से आकर्षित थे मिस्टर मैकनेब? कॉलिन ने कुछ सोचकर ईमानदारी से कहा, जी मैं ऐसा तो नहीं कहूँगा। असल में ये चीज़ें ऐसी होती हैं कि एक दिन अचानक से सामने आकर आपको चौंका देती हैं। मैं मन ही मन उसके प्रति आकर्षित तो था, लेकिन इस बात को मैं खुद जानता नहीं था। अब चूंकि जल्दी शादी करने का मेरा कोई इरादा नहीं था और ऊपर ही ऊपर इस बात को लेकर मैंने एक तरह से अपना मन बना रखा था कि मुझे ऐसा नहीं करना है। अच्छा ये बताइए कि क्या सीलिया आपके साथ सगाई करके खुश थी? जी हाँ, वो जो कर रही थी उसके बारे में उसने खुले मन से कह दिया था। उसके दिमाग में कोई चिंता या कोई परेशानी नहीं थी। और आप कब तक शादी करने के बारे में सोच रहे थे? जी अभी फ़िलहाल कुछ समय तक तो नहीं। मैं इस समय इस हालत में नहीं हूँ कि अपनी पत्नी का खर्चा उठा सकूँ। अच्छा ये बताइए कि क्या यहाँ सीलिया की किसी से दुश्मनी थी? कोई ऐसा था जो उसे पसंद नहीं करता था? मैंने इस बात पर बहुत विचार किया इंस्पेक्टर, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ था। सीलिया को यहाँ सब बहुत पसंद करते थे। मेरे ख्याल से ऐसा कोई निजी कारण नहीं था किसी के भी पास जिसकी वजह से वो उसे मार देता। निजी कारण से आपका क्या मतलब है? देखिए, मैं इस समय एकदम से वो बात करना नहीं चाहता। ये मेरे दिमाग में एक धुंधला सा विचार है और उसको लेकर मैं अभी खुद भी ज़्यादा क्लियर नहीं हूँ। इंस्पेक्टर ने इस बात को कुरेदने की कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हुआ। आखिर में जिन दो विद्यार्थियों से बातचीत की गई वो थे सैली फिंच और एलिजाबेथ जॉनस्टोन। इंस्पेक्टर ने पहले सैली से बात की। वो एक खूबसूरत लड़की थी जिसके बालों में लाली थी और उसकी आंखें चमकीली और तेज थीं। सामान्य पूछताछ के बाद सैली फिंच ने अचानक सवाल किया, क्या आप ये जानना चाहते हैं इंस्पेक्टर कि मैं क्या करना चाहती हूँ? मैं आपसे वो कहना चाहती हूँ जो मुझे लगता है व्यक्तिगत तौर पर। इस घर में कुछ चीज़ तो है जो बहुत ही गड़बड़ है, एकदम गलत है और मुझे इस बारे में पक्का यकीन है। यहाँ कुछ है या कोई है जो बहुत ही क्रूर है। कोई ऐसी चीज़ है जो दिखती नहीं है, लेकिन वो बहुत ही गंभीर और डरावनी है। ये आपराधिक है या नहीं, ये मैं पक्के तौर पर नहीं कह सकती, लेकिन इस बात को लेकर मैं शर्त लगा सकती हूँ कि उस बदमाश बुढ़िया को इसके बारे में सब कुछ पता है। कौन सी बुढ़िया? आपका मतलब कहीं मिस हबर्ड से तो नहीं है? इंस्पेक्टर ने पूछा। अरे नहीं नहीं, मिस हबर्ड नहीं, वो तो बहुत ही प्यारी हैं। मेरा मतलब है वो बुढ़ी निकोलेटिस। वो औरत के रूप में भेड़िया है, भेड़िया। आपकी ये बात काफ़ी मज़ेदार है मिस फिंच। क्या आप थोड़ा और खुलकर इसके बारे में मुझे बताएंगी? देखिए, मैं ज़्यादा तो कुछ नहीं कह सकती इंस्पेक्टर, लेकिन बस इतना कह सकती हूँ कि जब भी मैं उसके पास से गुजरती हूँ तो मुझे एक अजीब सा डर लगता है। यहाँ पर कुछ अजीब अजीब किस्म की बातें हो रही हैं और सिर्फ मैं ही नहीं, कुछ और लोग भी ऐसा ही सोचते हैं।
आके बिम्बो को भी ऐसा ही लगता है। वो काफ़ी डरा हुआ रहता है और मेरे ख्याल से वो काली लड़की भी ऐसा ही सोचती है। और एक बात और बताऊं इंस्पेक्टर, मुझे लगता है कि सीलिया को इसके बारे में कुछ मालूम था। उसने कई तरह की बातें बताई थीं। आखिरी दिन भी उसने कुछ बातें कही थीं, सब कुछ साफ करने के बारे में। उसने अपना अपराध कबूल तो कर लिया था, लेकिन उसने ऐसा संकेत भी दिया था कि वो कुछ और बातों के बारे में भी जानती थी और चाहती थी कि उनका भी खुलासा हो जाए। मुझे पक्के तौर पर लगता है इंस्पेक्टर कि वो किसी के बारे में कुछ जानती थी और इसी कारण से उसका खून कर दिया गया। लेकिन क्या ये बात इतनी गंभीर थी कि उसको मार डाला जाता? इंस्पेक्टर ने पूछा। मेरे ख्याल से इंस्पेक्टर, मुझे ऐसा लगता है कि उसे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि ये बात इतनी गंभीर थी। आपको तो पता ही है कि वो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं थी, वो भोली भाली थी। उसको किसी चीज़ के बारे में मालूम तो था, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि जिस बात के बारे में उसे मालूम है वो बात इतनी खतरनाक है। वैसे ये मेरा अपना विचार है। ठीक है, शुक्रिया मिस फिंच। अब ये बताओ कि तुमने आखिरी बार सीलिया को डिनर के बाद कॉमन रूम में देखा था, क्या ये बात सही है? जी हाँ, बिल्कुल सही है। असल में मैंने उसको उसके बाद भी देखा था। तुमने उसे उसके बाद भी देखा था? कहाँ? उसके कमरे में? जी नहीं इंस्पेक्टर, जब मैं बिस्तर पर गई तब वो कॉमन रूम से निकलकर सामने के दरवाजे से जा रही थी। सामने के दरवाजे से? तुम्हारा मतलब है वो घर से बाहर जा रही थी? जी हाँ। ये तो वाकई हैरान कर देने वाली बात है मिस फिंच, लेकिन ये बात किसी और ने तो नहीं कही? कैसे कहते इंस्पेक्टर, मेरे ख्याल से उनमें से किसी को भी ये बात पता ही नहीं है। उसने सबको गुड नाइट कहा था, जिसका मतलब था कि वो सोने जा रही थी, और अगर मैंने उसे उस टाइम नहीं देखा होता तो मैं भी यही मानती कि वो वाकई सोने चली गई थी। तो आपको क्या लगता है मिस फिंच कि वो कहाँ गई होगी? मुझे लगता है इंस्पेक्टर कि वो किसी से मिलने जा रही थी। शायद वो कोई विद्यार्थी था। देखिए, अगर वो किसी से अकेले में कोई बात करना चाहती थी तो घर में ऐसी कोई भी जगह नहीं थी जहां वो ये बात कर सकती थी। हो सकता है किसी ने उसे ये सुझाव दिया हो कि वो बाहर आकर उससे मिले। क्या आपको ये पता है कि वो घर में वापस कब आई? जी नहीं, इस बारे में मुझे कुछ नहीं पता। क्या घर का नौकर जेरोनिमो इस बात को जानता था? जी, अगर वो ग्यारह बजे के बाद घर में आई होती तो उसको पता चल जाता, क्योंकि उस समय वो घर के दरवाजे को चेन से बंद कर देता था। ग्यारह बजे तक कोई भी अपनी चाबी से दरवाज़ा खोलकर अंदर आ सकता था और हो सकता था कि जेरोनिमो को पता ना लगे। क्या आपको वो टाइम ठीक ठीक याद है मिस फिंच, जब वो घर से बाहर निकल रही थी? जी, मेरे ख्याल से दस बजे के आसपास का टाइम होना चाहिए, कुछ मिनट इधर या उधर। ठीक है, थैंक यू मिस फिंच कि आपने ये सारी बातें मुझे बताईं। इसके बाद इंस्पेक्टर ने एलिजाबेथ जॉनस्टोन से बात की। वो उसकी बोलने की क्षमता से तुरंत ही प्रभावित हो गया। वो बड़ी ही होशियारी से इंस्पेक्टर के एक एक सवाल का जवाब देती थी और फिर उसके अगले सवाल का इंतजार करने लगती थी। इंस्पेक्टर ने उससे पूछा, मिस जॉनस्टोन, सीलिया ऑस्टिन ने इस बात का जमकर विरोध किया था कि उसने आपके कागजों को नुकसान नहीं पहुंचाया था। क्या आपको उसकी बातों पर यकीन था? जी हाँ, मेरे ख्याल से ये सब सीलिया ने नहीं किया था। तो आपको क्या लगता है किसने किया होगा? जी, ये तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सीलिया इस बात को जानती थी कि वो कौन था, या अगर पक्के तौर पर नहीं भी जानती थी तो कम से कम उसे कुछ अंदाज़ा तो ज़रूर था। क्या उसने आपको ऐसा कहा था? इंस्पेक्टर ने पूछा। जी नहीं, कहा तो नहीं था, लेकिन जिस दिन उसकी मौत हुई उस शाम को वो मेरे कमरे में आई थी, डिनर के लिए जाने से पहले। वो मेरे पास ये कहने के लिए आई थी कि चोरियां तो उसने की थीं, लेकिन मेरे कागज़ों को उसने नुकसान नहीं पहुंचाया था। तब मैंने उससे कहा कि मैं उसकी बात पर यकीन करती हूँ। फिर मैंने उससे पूछा कि क्या वो जानती है कि मेरे कागज़ों पर इंक किसने डाली हो सकती है। तब सीलिया ने कहा कि मैं पक्के तौर पर तो कुछ नहीं कह सकती, क्योंकि हो सकता है ये किसी से गलती से हो गया हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिसने भी ये किया वो इसकी जिम्मेदारी लेना चाहता था। सीलिया ने यह भी कहा कि कुछ ऐसी बातें हैं जो मुझे समझ में नहीं आ रही हैं, जैसे जिस दिन पुलिस आई थी उसी दिन बिजली के बल्ब की चोरी हुई थी। इंस्पेक्टर ने उसे बीच में ही टोका, ये पुलिस और बिजली के बल्ब का क्या चक्कर है? वो तो मुझे नहीं पता इंस्पेक्टर, लेकिन सीलिया ने मुझसे ये कहा था कि उसने उन बल्बों को नहीं चुराया था, और फिर उसने कहा कि उसे लगता था कि इन सारी बातों का कुछ ना कुछ लेना देना पासपोर्ट से भी था। उसे लगता था कि यहाँ पर किसी के पास जाली पासपोर्ट है। इंस्पेक्टर एक पल के लिए खामोश हो गया। ये तो कुछ नई और अजीब तरह की बातें निकल निकल कर सामने आ रही थीं। उसने अगला सवाल किया, सीलिया ने और क्या कहा तुमसे? जी कुछ खास नहीं, उसने बस इतना कहा था कि इन सारी बातों के बारे में कल उसे और भी ज़्यादा पता चल जाएगा। क्या उसने ऐसा कहा था मिस जॉनस्टोन कि कल उसे इनके बारे में और पता लग जाएगा? ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है मिस जॉनस्टोन। जी हाँ, मैं समझ सकती हूँ इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर चुप होकर कुछ सोचने लगा। पासपोर्ट के बारे में ये बात और पुलिस का आना। हिकरी रोड आने से पहले उसने यहाँ की सारी फाइलों को अच्छी तरह से देखा था। उन हॉस्टलों के ऊपर करीबी नज़र रखी जाती थी जहाँ पर विदेशी विद्यार्थी रहा करते थे। छब्बीस हिकरी रोड का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा था। वहाँ कुछ इस तरह की बातें थीं जिनसे कुछ पता नहीं चलता था। एक पश्चिमी अफ्रीका के विद्यार्थी की शेफील्ड पुलिस को तलाश थी क्योंकि वो एक औरत की कमाई पर रह रहा था। ये विद्यार्थी कुछ दिन के लिए हिकरी रोड में भी रहा था और फिर कहीं और चला गया था। फिर उसको पकड़कर वापस भेज दिया गया था। उस समय सारे हॉस्टलों की सामान्य तौर पर तलाशी हुई थी। किसी यूरेशियाई नागरिक की तलाश में जिसने शराब खाने के मालिक की पत्नी की कैम्ब्रिज के निकट हत्या कर दी थी। ये केस तब निपटा था जब उस नौजवान ने इलाके के पुलिस स्टेशन में खुद ही आकर अपना जुर्म कबूल कर लिया था। कुछ विद्यार्थियों द्वारा भड़काऊ पर्चे बांटे जाने के केस में भी जांच हुई थी।
ये सारी घटनाएं कुछ अरसा पहले हुई थी और जहां तक संभव था इनका सीलिया ऑस्टिन की हत्या से कोई संबंध नहीं था। ये सब सोचते हुए उसने एक उबासी ली और पाया कि एलिजाबेथ जॉनस्टोन की गहरी आंखें उसको लगातार देख रही थीं। उसने उत्तेजित होते हुए सवाल किया, ये बताइए मिस जॉनस्टोन कि आपको कभी ऐसा लगा कि इस जगह में कुछ गड़बड़ी है? एलिजाबेथ ने आश्चर्य से उसे देखा और बोली, कैसी गड़बड़ी? वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन सैली फिंच ने कुछ इसी तरह की बात कही थी। वो बार बार इस बात पर जोर दे रही थी कि इस जगह के बारे में कुछ ऐसा है जो गड़बड़ है, हालांकि उसे ये नहीं पता था कि वो क्या है जो गड़बड़ है। एलिजाबेथ ने तेजी से कहा, ये उसका सोचने का अमेरिकन तरीका है। ये सब एक जैसे ही हैं, ये सारे के सारे अमेरिकी। पता नहीं क्यों हमेशा घबराए हुए से और चिंता में रहते हैं, हर बात पर शक करते हैं। ये सैली फिंच भी उसी तरह की लड़की है। इंस्पेक्टर को ये बात दिलचस्प लगी। इसका साफ साफ मतलब था कि एलिजाबेथ सैली फिंच को पसंद नहीं करती थी। क्या सिर्फ इसलिए क्योंकि वो अमेरिकन थी, या फिर उससे चिढ़ने का उसका कोई और कारण था, या फिर ये सिर्फ एक लड़कियों वाली ईर्ष्या थी। अपनी इस गुत्थी को सुलझाने के लिए उसने अपना एक पुराना तरीका आजमाया जो अक्सर उपयोगी साबित होता था। उसने बड़े ही आराम से कहा, असल में क्या है ना मिस जॉनस्टोन कि इस तरह के कामों में लोगों के बौद्धिक स्तर से बड़ा ही फर्क पड़ता है। कुछ लोगों से तो हम बस मोटी मोटी बातें ही पूछते हैं, लेकिन जब हमारे सामने कोई वाकई अक्लमंद आदमी आता है तो हमारी जांच पड़ताल बड़ी ही आसान बन जाती है। इतना कहकर वो एक पल के लिए रुक गया। एलिजाबेथ ने जवाब दिया, मुझे लगता है कि मैं इस बात को समझ गई हूँ कि आप क्या कहना चाहते हैं इंस्पेक्टर। यहाँ के लोगों का बौद्धिक स्तर वाकई बहुत अच्छा नहीं है। नाइजल चैपमैन होशियार तो है, लेकिन बड़े ही ओछे दिमाग का है। लेन बैटसन कोल्हू का बैल है, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। वैलरी हॉबहाउस का दिमाग बहुत अच्छा है, लेकिन वो देखने में बड़ी ही प्रोफेशनल सी लगती है और किसी भी अच्छी चीज़ में दिमाग का इस्तेमाल करने के मामले में वो काफ़ी सुस्त है। आप अलग तरह के दिमाग की बात कर रहे हैं। जी हाँ मिस जॉनस्टोन, मैं उस तरह के दिमाग की बात कर रहा हूँ जैसा कि आपका है। एलिजाबेथ ने बिना किसी तरह का विरोध जताए इस तारीफ को स्वीकार कर लिया। इंस्पेक्टर को ये बात बहुत जल्दी समझ में आ गई कि इस अच्छे व्यवहार के पीछे एक ऐसी लड़की है जो अपने गुणों की तारीफ को सुनने के मामले में जरा घमंडी किस्म की है। उसने अपनी बात पूरी करते हुए कहा, और इसीलिए तो मैं आपके विचारों की कद्र करता हूँ मिस जॉनस्टोन, क्योंकि वो सच्चे अर्थों में एक बुद्धिजीवी के विचार हैं। इतना कहकर एक पल के लिए वो रुका। उसे लगा कि शायद उसने कुछ ज़्यादा ना बोल दिया हो, लेकिन उसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं थी। एलिजाबेथ पूरी तरह से उसकी बातों में फंस चुकी थी। उसने बड़े ही विश्वास भरे स्वर में कहा, इस जगह में कोई गड़बड़ी नहीं है इंस्पेक्टर। आप सैली फिंच की बातों पर ज़रा भी ध्यान मत दीजिए। ये हॉस्टल एकदम अच्छी तरह से चल रहा है। मुझे नहीं लगता कि आपको यहाँ किसी भी तरह की भड़काऊ गतिविधि का कोई सबूत मिलेगा। इंस्पेक्टर को थोड़ी हैरानी हुई। मैं किसी तरह की भड़काऊ गतिविधियों के बारे में बात नहीं कर रहा था मिस। अच्छा अच्छा, समझी। असल में मैं ये कहना चाह रही थी कि सीलिया ने जो पासपोर्ट के बारे में कहा था, मुझे नहीं लगता कि वैसी कोई बात है। सारे सबूतों को देखते हुए मुझे तो ये लगता है कि सीलिया की मौत का कारण कुछ निजी किस्म का है। और मैं आपको पक्के तौर पर बता दूं कि यहाँ हॉस्टल में ऐसा वैसा कहीं कुछ भी नहीं चल रहा है। अगर ऐसा होता तो मेरी जानकारी में आए बिना रहता नहीं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मिस जॉनस्टोन, आपने मेरी बहुत मदद की है। एलिजाबेथ उठकर बाहर चली गई। इंस्पेक्टर बंद दरवाजे को घूरता हुआ बैठा रहा। जब सार्जेंट कॉब ने उसे दो बार टोका, तब जाकर उसका ध्यान भंग हुआ। अब चलें सर? सार्जेंट ने पूछा। हाँ, चलना ही पड़ेगा। हमें कुछ खास मिला नहीं है अभी तक। लेकिन मैं तुमसे एक बात कहूँगा कॉब, मैं कल यहाँ सर्च वारंट के साथ आने वाला हूँ। इस जगह में कुछ ना कुछ तो पक्का चल रहा है, लेकिन कल मैं ये सारी बातें उलट कर रख दूंगा। जब आपको ये नहीं पता होता कि आप किस चीज़ की तलाश कर रहे हैं तो ये काम आसान नहीं होता। लेकिन मुझे पक्का यकीन है कि कल मुझे कोई ना कोई सुराग ज़रूर मिलेगा। ये लड़की जो अभी अभी बाहर गई है बड़ी ही दिलचस्प है। इसके अंदर नेपोलियन जैसा घमंड है और मुझे पूरा यकीन है कि ये कुछ ना कुछ ज़रूर जानती है। अध्याय बारह। Hercule Poirot चिट्ठी डिक्टेट करते करते बीच में रुक गया। मिस लेमन ने सवालिया नज़रों से उसे देखा और बोली, क्या हुआ मिस्टर पोयरो? कुछ नहीं मिस लेमन, ये चिट्ठी विट्ठी छोड़ो, तुम अपनी बहन से फ़ोन पर ही मेरी बात कराओ। मिस लेमन ने फ़ोन मिलाकर उनके हाथ में थमा दिया। उधर से बोल रही मिस हबर्ड की सांसें उखड़ी उखड़ी सी लग रही थीं। हॉस्टल में क्या चल रहा है मिस हबर्ड? पोयरो ने पूछा। जी, इंस्पेक्टर शार्प ने कल सारे विद्यार्थियों से पूछताछ पूरी कर ली और आज वो सर्च वारंट लेकर आए हैं और मिसेस निकोलेटिस मेरे ऊपर पागलों की तरह चिल्ला रही हैं। पोयरो ने सहानुभूति जताई और फिर कहा, मुझे बस आपसे एक छोटा सा सवाल पूछना था। आपने मुझे उन सामानों की एक लिस्ट दी थी जो गायब हुई थी और जो और अजीब अजीब तरह की घटनाएं हो रही थीं। मैं आपसे ये पूछना चाहता था कि आपने जो लिस्ट तैयार की थी, क्या वो उसी ऑर्डर में थी जिस ऑर्डर में घटनाएं असल में घटी थीं? जी, क्या मतलब, मैं समझी नहीं, मिस हबर्ड ने कहा। मेरा मतलब है कि जो चीज़ें लिस्ट में लिखी हुई थीं, क्या वो उसी ऑर्डर में थीं जिस ऑर्डर में वो गायब हुई थीं? जी नहीं, वो उस ऑर्डर में नहीं थी मिस्टर पोयरो। मुझे जैसे जैसे जो जो चीज़ याद आती गई मैं लिखती गई थी। ओह, क्या आप अब एक बार फिर से याद करके मुझे बता सकती हैं कि इनके गायब होने का असली क्रम क्या था? मुझे नहीं लगता अब ये मेरे लिए संभव हो पाएगा मिस्टर पोयरो।
अब तो उन बातों को काफ़ी समय हो गया है, मुझे इसके बारे में बहुत सोचना पड़ेगा। Poirot ने जवाब दिया, ठीक है, मैं आपकी परेशानी समझ सकता हूँ। मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है मैम कि जब भी आपके पास खाली समय हो तो आप प्लीज़ ये काम करके मुझे दीजिएगा। ठीक है मिस्टर Poirot, जब मैं मिसेज निकोलेटिस को नशे की गोली खिलाकर सुला दूंगी और जेरोनिमो और मारिया को भी शांत कर दूंगी, तभी जाकर मुझे थोड़ा समय मिल पाएगा। आप ठीक ठीक क्या चाहते हैं कि मैं आपको क्या करके दूं? आप बैठकर ये कोशिश कीजिएगा मिस हबर्ड कि जिस क्रम में सारी घटनाएं घटी थीं आप उनको उसी क्रम में लिख पाएं। ठीक है मिस्टर Poirot, वैसे जहां तक मुझे याद है रक्सैक वाली घटना शायद सबसे पहले हुई थी और उसके बाद बिजली के बल्ब गायब हुए थे। उसके बाद की चीज़ों के लिए तो मुझे बैठकर सोचना ही पड़ेगा। ठीक है, थैंक यू मैम, इस काम के लिए मैं आपका शुक्रगुजार रहूँगा। इतना कहकर Poirot ने फ़ोन बंद कर दिया। शनिवार की सुबह जब इंस्पेक्टर शार्प सर्च वारंट के साथ हिकरी रोड आए तो उन्होंने फरमान जारी किया कि वो मिसेज निकोलेटिस से बात करना चाहते हैं। मिसेज निकोलेटिस शनिवार को मिस हबर्ड से हिसाब किताब करने आती थीं। उन्होंने इस बात का जमकर विरोध किया। ये तो बहुत ही इंसल्ट की बात होगी, मेरे स्टूडेंट्स यहाँ से चले जाएंगे, मैं तो बर्बाद हो जाऊंगी, ऐसा नहीं होने दूंगी मैं। मेरे हॉस्टल की तलाशी नहीं होगी। इंस्पेक्टर पर उनके चीखने चिल्लाने का कोई असर नहीं हुआ। उसने बड़ी ही सख्ती से कहा, तलाशी तो होगी और मैं शुरुआत यहीं से करता हूँ, आपके कमरे से। इस बात पर मिसेज निकोलेटिस और भी ज़्यादा आक्रामक हो गईं। आपको जहां भी खोजबीन करनी है कीजिए, लेकिन यहां नहीं, मेरे कमरे में कतई नहीं। मैं कानून से ऊपर हूं। अच्छा, आपको ऐसा लगता है? इस दुनिया में कोई भी कानून से ऊपर नहीं है मिसेज निकोलेटिस। अगर आप आराम से नहीं मानेंगी तो मुझे ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। मिसेज निकोलेटिस गुस्से से चिल्लाई, ये ना बहुत बुरी बात है, आप ज़बरदस्ती दखल अंदाजी कर रहे हैं। मैं सबको चिट्ठियां लिखूंगी, मैं संसद के सदस्यों को लिखूंगी, अखबारों में लिखूंगी। आपको जिसे लिखना है लिखिए, मैं कमरे की तलाशी शुरू कर रहा हूं। और इंस्पेक्टर ने उनकी बकवास पर ध्यान दिए बिना अपना काम करना शुरू कर दिया। सामान का एक बड़ा सा कार्टन, कागजों के गट्ठर और बहुत सारा कूड़ा कचरा उस तलाशी में मिला। फिर वो कमरे के एक कोने में पड़ी अलमारी की तरफ मुड़ा। ये अलमारी बंद है, मुझे इसकी चाबी दीजिए। मिसेज निकोलेटिस चिल्लाते हुए बोली, कभी नहीं, बिल्कुल नहीं दूंगी चाबी। तुमको इसकी चाबी कभी नहीं मिलेगी, सुअर कहीं के। मैं अभी भी कहती हूं, निकल जाओ यहां से। ठीक है, आप चाबी नहीं देती हैं तो मुझे दरवाज़ा ज़बरदस्ती खोलना पड़ेगा। नहीं दूंगी चाबी, बिल्कुल नहीं दूंगी। मुझसे चाबी लेने से पहले तुमको मेरे कपड़े फाड़ने पड़ेंगे और देख लेना, ये बहुत बड़ा हंगामा हो जाएगा।
इंस्पेक्टर ने अपने सार्जेंट को आदेश दिया, कॉब, एक छैनी और हथौड़ी लेकर आओ। मिसेस निकोलेटिस अंट शंट बकती रहीं, लेकिन इंस्पेक्टर ने कोई ध्यान नहीं दिया। छैनी लाई गई और दो हाथ पड़ते ही दरवाज़ा खुल गया। दरवाज़ा खुलते ही बड़ी तादाद में ब्रांडी की खाली बोतलें अंदर से बाहर गिरने लगीं। मिसेस निकोलेटिस और भी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। इंस्पेक्टर ने विनम्रता से कहा, थैंक यू मैम, हमारा काम हो गया। मिस हबर्ड ने बड़ी ही सफ़ाई से बोतलों को एक तरफ़ रखना शुरू कर दिया, जबकि मिसेस निकोलेटिस अभी भी पगलाई हुई सी थी। लेकिन एक बात साफ़ थी कि कम से कम एक रहस्य, मिसेस निकोलेटिस के गुस्से का रहस्य तो खुल ही गया था। Poirot का फ़ोन ठीक उस वक्त आया था जब मिस हबर्ड नींद की दवा की उचित मात्रा अपनी दवाओं की अलमारी से निकाल रही थीं। फ़ोन का रिसीवर रखने के बाद वो मिसेस निकोलेटिस के पास वापस गईं, जिनको वो सोफे पर चीखते चिल्लाते पैर पटकते हुए छोड़कर आई थीं। उन्होंने बड़े ही प्यार से कहा, मिसेस निकोलेटिस, आप पीना छोड़ दीजिए, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। ये सारे के सारे नाजी हैं, ये सारे पुलिस वाले, कमबख्त। अगर मैं आपकी जगह होती मिसेस निकोलेटिस तो इसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचती। वो अपनी ड्यूटी ही तो कर रहे हैं। उनकी ये ड्यूटी है कि वो किसी की निजी अलमारियों में ताक झांक करते फिरे। जब मैंने कह दिया कि इस अलमारी को नहीं खोलना है तो फिर उन्हें क्या ज़रूरत पड़ी थी ज़बरदस्ती उसे खोलने की? छैनी हथौड़ी लाकर मेरी अलमारी का दरवाज़ा ही तोड़ डाला। मेरी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुँचाया है। मैं देख लूँगी इनको, छोड़ूँगी नहीं। देखिए मैम, यहाँ पर खून हुआ है, आप इस बात को भूलिए मत। और ऐसे में हमें पुलिस का सहयोग तो करना ही पड़ेगा। है, यहाँ कोई खून वो नहीं हुआ। उस लड़की ने आत्महत्या की है। प्यार के चक्कर में उसने जहर खा लिया, बस और क्या। ऐसी चीज़ें तो होती ही रहती हैं। ये लड़कियाँ प्यार के चक्कर में ऐसे पागल रहती हैं जैसे प्यार कोई बहुत बड़ी चीज़ हो। एक साल, दो साल और फिर सब खत्म हो जाता है। ये प्यार का पागलपन। लेकिन इन पागल लड़कियों को ये सब बातें समझ में ही नहीं आती। पता नहीं कैसी कैसी हरकतें करती रहती हैं। लेकिन इन सब बातों से तुम्हें भला क्या फ़र्क पड़ेगा? चिंता तो मुझे करनी है ना। मेरे लिए अब ये सेफ़ नहीं रहा। ये मेरी पर्सनल अलमारी थी। कोई नहीं जानता था कि मेरी अलमारी में क्या था और मैं बिल्कुल नहीं चाहती थी कि कोई और इस बात को जाने। लेकिन अब सब जान गए हैं। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। पता नहीं सब लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे। तुम ये बात कभी नहीं समझ सकती, लेकिन मुझे इससे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। ये बहुत ही बुरी बात है। देखिए, बेहतर होगा कि आप मुझे सारी बात खुलकर बताएँ। आपके मन में जो भी तकलीफ़ है, तब शायद मैं आपकी मदद कर पाऊँ। जब तक आप मुझे ये नहीं बताएँगी कि आपको किस बात का डर है, तब तक मैं भला आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? मिस हबर्ड ने कहा। मिसेस निकोलेटिस ने अपनी गहरी आँखों से उनको देखा और फिर धीरे से बोली, तुमने खुद ये कहा था ना कि इस घर में हत्या हुई है, इसलिए हर किसी को थोड़ा असहज लगेगा। अगला कौन हो सकता है? ये तो कोई भी नहीं जानता कि हत्यारा कौन है। ये पुलिस भी तो एकदम बेवकूफ़ है। हो सकता है हत्यारे ने उनको घूस दे दी हो।
ये आप क्या अनाप शनाप बोल रही हैं मिसेज निकोलेटिस? आप मुझे ये बताइए कि असल में आपकी चिंता की वजह क्या है? मिसेज निकोलेटिस को फिर से गुस्सा आ गया। हाँ हाँ, तुम्हें तो यही लगता है ना कि मेरी चिंता की कोई वजह ही नहीं है। बस तुम ही हमेशा की तरह सब कुछ अच्छी तरह जानती हो। तुम इतनी महान हो, इतनी अच्छी हो, खाने का इंतजाम करती हो, सारी चीज़ों का इंतजाम करती हो, खाने पर पैसों को पानी की तरह बहाती हो ताकि सारे विद्यार्थी तुमसे खुश रहें, और अब तुम मेरे मामलों में भी टांग अड़ाना चाहती हो। लेकिन मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी। मेरे मामलों में कोई ताक झांक नहीं कर सकता। सुन रही हो ना, सबके मामलों में ताक झांक करने वाली औरत? मैं हमेशा से इस बात को जानती थी कि तुम एक जासूस हो। किस चीज की जासूस? तुम हर बात पर नजर रखती हो। ये सारा मामला तुम्ही ने खड़ा किया है। अगर मेरे बारे में लोग झूठी बातें बनाते हैं तो मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि ये सब तुम्हारी ही वजह से हो रहा है। देखिए मिसेज निकोलेटिस, अगर आप ये चाहती हैं कि मैं यहाँ से चली जाऊं तो आप सिर्फ कह दीजिए, मैं चली जाऊंगी, लेकिन आप इस तरह से मुझसे बात नहीं कर सकती हैं। नहीं, तुमको जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हें माफ़ कर देती हूँ, जाओ। अब ऐसे समय में जब यहाँ पुलिस आ रही है, तलाशियाँ हो रही हैं, खून हो गया है, तो तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें ऐसे छोड़कर जाने दूंगी? मिस हबर्ड ने एक गहरी सांस ली और बोली, अच्छा ठीक है, मैं सच में ये बिल्कुल नहीं समझ पाती हूँ कि आप आखिर चाहती क्या हैं। कभी कभी तो मुझे लगता है कि आपको खुद को ही नहीं पता कि आपको क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए। बेहतर होगा कि आप मेरे कमरे में बिस्तर पर लेटकर थोड़ी देर सो जाइए। अध्याय तेरह। Hercule Poirot छब्बीस हिकरी रोड पर टैक्सी से उतरे। उनके लिए दरवाज़ा जेरोनिमो ने खोला, जिसने उनका स्वागत किसी पुराने दोस्त की तरह किया। हॉल में एक पुलिस वाला खड़ा था। जेरोनिमो मिस्टर पोयरो को डाइनिंग रूम में ले गया और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। ओवरकोट उतारने में उनकी मदद करते हुए वो फुसफुसाया, अरे सर, यहाँ तो बहुत ही भयानक भयानक बातें हो रही हैं। हर टाइम पुलिस वाले आते रहते हैं, कभी सवाल पूछते हैं, कभी यहाँ आते हैं, कभी वहाँ जाते हैं, कभी अलमारियों में झांकते हैं, कभी दराजों में देखते हैं, यहाँ तक कि मारिया की रसोई में भी घुस जाते हैं। मारिया तो बहुत ही गुस्से में है। वो तो कह रही है कि पुलिस वालों को बेलन से मारेगी, लेकिन मैंने उसे ऐसा करने से रोक दिया। मैंने कहा कि पुलिस वालों को बेलन से पिटना अच्छा नहीं लगेगा, और फिर अगर मारिया ने ऐसा किया तो वो हमारे ऊपर भी शक करेंगे। पोयरो ने उसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा, हाँ, तुमने बहुत अक्लमंदी का काम किया। क्या मिस हबर्ड घर पर हैं? जी हाँ, है ना, मैं आपको उनके पास लेकर चलता हूँ। एक मिनट रुको जेरोनिमो, क्या तुमको उस दिन की बात याद है जब बिजली का बल्ब गायब हुआ था? हाँ हाँ, याद है ना, लेकिन वो तो बहुत टाइम पहले की बात है, दो तीन महीने हो गए। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि सही सही बिजली का कौन सा बल्ब चोरी हुआ था? हाँ सर, बिल्कुल बता सकता हूँ। एक वो जो हॉल में है और दूसरा जो कॉमन रूम में है। तुमको ठीक ठीक तारीख याद नहीं है कि ये किस दिन हुआ था? पोयरो ने पूछा। जेरोनिमो ने सोचते हुए कहा, ठीक से तो याद नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल से ये उस दिन हुआ था जिस दिन पुलिस वाले आए थे, फरवरी में किसी दिन। पुलिस वाले? पुलिस यहाँ क्यों आई थी? अरे सर, वो मिसेस निकोलेटिस से किसी विद्यार्थी के बारे में पूछने आए थे। वो ना बहुत ही बुरा विद्यार्थी था, अफ्रीका से आया था, कोई काम धाम नहीं करता था, एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में जाता था और राष्ट्रीय सहायता के दफ्तर में भी जाता था। फिर वो औरत को दूसरे मर्दों के साथ भेजने लगा। ये तो बड़ी ही बुरी बात थी। पुलिस को ये बात अच्छी नहीं लगी। ये सब मैनचेस्टर की बात है, मेरे ख्याल से शेफील्ड की, इसीलिए वो वहां से भाग के यहाँ आ गया था। लेकिन पुलिस आ गई और उन्होंने मिस हबर्ड से उसके बारे में बात की, फिर उन्होंने उसको वापस भेज दिया। ओह, तो वो उस विद्यार्थी के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहे थे? Poirot ने पूछा। जी हाँ, उन्होंने उसको ढूंढ लिया और फिर उसे जेल में डाल दिया, क्योंकि वो औरत की कमाई पर जीता था। औरतों से कमाई करना अच्छी बात थोड़ी होती है सर। ये एक अच्छा हॉस्टल है, यहाँ ऐसे वैसे काम नहीं होते। और क्या बल्ब उसी दिन गायब हुए थे? Poirot ने पूछा। जी हाँ सर, उसी दिन, क्योंकि मैंने आकर स्विच जलाया और कुछ भी नहीं हुआ। फिर मैं कॉमन रूम में गया तो वहां पर भी बल्ब नहीं था। फिर मैंने दराज में दूसरे बल्ब ढूंढने की कोशिश की तो मैंने देखा कि सारे बल्ब गायब थे। फिर मैं रसोई में गया और मैंने मारिया से पूछा कि क्या उसे पता है बल्ब कहाँ है, लेकिन वो तो बड़े गुस्से में थी क्योंकि उसको ये पसंद नहीं था कि पुलिस यहाँ पर आए। तो इसलिए उसने मुझसे गुस्से में कहा कि फालतू बल्ब रखना उसका काम नहीं है, और इसलिए फिर वो मोमबत्ती लेकर आई। Poirot जेरोनिमो के पीछे चलते हुए इस कहानी को सुन रहे थे। दोनों मिस हबर्ड के कमरे की तरफ जा रहे थे। मिस हबर्ड ने खुले दिल से Poirot का स्वागत किया और तुरंत कागज़ का एक टुकड़ा निकालकर उनको दिया। मैंने पूरी कोशिश की है मिस्टर Poirot कि मैं सही क्रम से गायब हुई चीज़ों की लिस्ट तैयार कर लूं, लेकिन मैं ये नहीं कह सकती कि ये लिस्ट पूरी तरह से सही है। देखिए, जब आप एक दो महीने के बाद कुछ चीज़ों को याद करने की कोशिश करते हैं तो ये काम बहुत ही मुश्किल हो जाता है। मैं आपका बहुत आभारी हूँ मैम। अच्छा ये बताइए, अब मिसेस निकोलेटिस कैसी हैं? मैंने उनको नींद की दवा दे दी है और मेरे ख्याल से वो अब तक सो चुकी होंगी। तलाशी के वारंट पर उन्होंने बड़ा हंगामा मचाया। उन्होंने इंस्पेक्टर को अपने कमरे की अलमारी खोलने देने से इनकार कर दिया और फिर जब इंस्पेक्टर ने उसको तोड़कर खोला तो उसके अंदर से ब्रांडी की बहुत सारी खाली बोतलें निकलीं। मैंने इससे पहले शराब की इतनी बोतलें एक साथ तब देखी थीं जब मैं सिंगापुर में थी, लेकिन शायद आपकी दिलचस्पी इन सब बातों में नहीं होगी। Poirot मुस्कुराए और बोले, मेरी दिलचस्पी हर चीज़ में है मिस हबर्ड, जो भी बात हो वो आप मुझे ज़रूर बताइए। फिर वो बैठकर उस कागज़ को पढ़ने लगे जो मिस हबर्ड ने उन्हें दिया था। कुछ देर उसे स्टडी करने के बाद उन्होंने कहा, मैं देख रहा हूँ कि इस लिस्ट में रक्सैक का नाम सबसे ऊपर है। जी हाँ मिस्टर Poirot, ये कोई बहुत ज़रूरी चीज़ नहीं थी, लेकिन मुझे इतना ज़रूर याद है कि ये उन सब चीज़ों से पहले हुआ था जब गहने वगैरह गायब होने शुरू हो गए थे। ये सब घालमेल हुआ था जब एक काले लड़के को लेकर हम परेशानी में पड़ गए थे। जिस दिन की ये घटना है उससे एक दो दिन पहले ही वो यहाँ से चला गया था और मुझे याद है कि उस समय मैंने सोचा था कि जाने से पहले उसने बदला लेने के लिए शायद ये काम किया होगा, और इस वजह से थोड़ी परेशानी भी पैदा हो गई थी। यहाँ पर पुलिस भी आ गई थी। वो लोग शायद शेफील्ड या बर्मिंघम से जांच करते हुए आए थे। अच्छा खासा तमाशा सा बन गया था। गलत तरीके से कमाई करने का कुछ मामला था। उस लड़के ने बाद में अदालत में अपना जुर्म कबूल कर लिया था। असल में वो यहाँ पर सिर्फ तीन या चार दिन ही रहा था। मुझे उसके तौर तरीके बिल्कुल भी पसंद नहीं आए थे, इसीलिए मैंने उससे कह दिया था कि उसका कमरा भर चुका है और उसे जाना पड़ेगा। और जब पुलिस यहाँ आई थी तो मुझे ज़्यादा हैरानी नहीं हुई थी। जाहिर है मैंने उनको ये नहीं बताया था कि वो कहाँ गया, लेकिन उन्होंने उसे ढूंढ निकाला था। और रकसैक आपको इन सारी बातों के बाद में मिला था? Poirot ने पूछा। जी हाँ, मेरे ख्याल से उसके बाद ही मिला था मिस्टर Poirot. वैसे मुझे ठीक से याद नहीं है। देखिए, मैं आपको बताती हूँ। लेन बैटिसन घूमने के लिए जा रहा था और उसको उसका रक्सैक नहीं मिला था, तो उसने इस बात पर बड़ा हंगामा मचाया था। सब लोग उसका रक्सैक ढूंढ रहे थे। आखिरकार जेरोनिमो को वो टुकड़े टुकड़े हालत में बॉयलर के पीछे पड़ा मिला। ये बड़ी ही अजीब सी बात थी जिसका किसी को कोई मतलब समझ में नहीं आ रहा था मिस्टर Poirot. और फिर उसी दिन जिस दिन पुलिस आई थी उस अफ्रीकी लड़के के बारे में जांच पड़ताल करने, उसी दिन बल्ब गायब हुए थे। मुझे कुछ कुछ याद है कि मैं इंस्पेक्टर के साथ नीचे उतरकर कॉमन रूम में जब गई थी तो वहाँ मोमबत्ती जल रही थी। हम एकेबिम्बो से ये पूछना चाहते थे कि क्या उस अफ्रीकी लड़के से उसकी कोई बात हुई थी और क्या उसने उसे बताया था कि वो यहाँ से जाने के बाद कहाँ रहेगा। बढ़िया मिस हबर्ड। अच्छा ये बताइए कि कॉमन रूम में उस टाइम और कौन कौन था? जी, तब तक ज़्यादातर स्टूडेंट्स वापस आ चुके थे। ये शाम का टाइम था, करीब छः बजे का। मैंने जेरोनिमो से पूछा कि बल्ब कहाँ है, तो उसने कहा कि किसी ने निकाल लिए। फिर मैंने उससे पूछा कि उसने दूसरे बल्ब क्यों नहीं लगाए, तो उसने कहा कि इस समय हमारे पास एक्स्ट्रा बल्ब नहीं है। मुझे ये बात बड़ी ही अजीब सी लगी क्योंकि हमारे पास स्टोर में हमेशा काफ़ी अच्छी मात्रा में बल्ब रहते थे, लेकिन फिर भी मैंने उस समय इस बात को ज़्यादा गंभीरता से नहीं लिया था। Thank you miss Hubbard. अच्छा, अब सोचकर ये बताइए कि इस बात के कितने दिन के बाद चोरियां होनी शुरू हुई थी? मेरे ख्याल से वो मार्च था, नहीं नहीं, शायद फरवरी का आखिरी हफ्ता था। हाँ, वही था। मेरे ख्याल से उसके एक हफ्ते के बाद जेनेवी ने ये कहा था कि उसका ब्रेसलेट खो गया है। ये पक्का 20 से 25 फरवरी के बीच की बात होनी चाहिए। ठीक है, और उसके बाद चोरियां लगातार होने लगी थी? जी हाँ मिस्टर Poirot. और ये जो रकसैक था जो सबसे पहले कटा हुआ मिला, ये लेन बैटिसन का था और वो इस बात से काफ़ी चढ़ा हुआ था। जी हाँ मिस्टर Poirot. क्या ये रकसैक कुछ खास टाइप का था? अरे नहीं, बिल्कुल नहीं, वो तो एक आम सा रकसैक था। क्या आप मुझे उस तरह का कोई रकसैक दिखा सकती हैं? जी हाँ, बिल्कुल दिखा सकती हूँ। उसी तरह का एक कॉलिन के पास भी है और नाइजल के पास भी। असल में लेन के पास खुद भी उसी तरह का एक रकसैक है क्योंकि वो एक और खरीद लाया था। यहाँ सड़क के किनारे ही सामने एक दुकान है, वहाँ पर इस तरह की सारी चीज़ें मिलती हैं। सारे विद्यार्थी आमतौर पर वहीं से सामान खरीदते हैं।
विद्यार्थियों के मतलब की और घूमने फिरने वाले लोगों के मतलब की सारी चीज़ें, स्लीपिंग बैग वगैरह वहाँ काफ़ी सस्ते दामों में मिलती हैं, किसी बड़ी दुकान से एकदम सस्ते दामों में। क्या आप मुझे वैसा कोई रक्सैक दिखा सकती हैं ma'am? Miss Hubbard mister Poirot को कॉलिन के कमरे की तरफ ले गईं। कॉलिन खुद वहाँ पर नहीं था, लेकिन मिस हबर्ड ने अलमारी खोली और वहाँ से निकालकर उन्होंने वो रक्सैक मिस्टर पोयरो की तरफ बढ़ा दिया। ये रहा मिस्टर पोयरो, ये ठीक उसी के जैसा है जो खो गया था और फिर टुकड़े टुकड़े हालत में मिला था। मिस्टर पोयरो ने रक्सैक को ध्यान से देखते हुए कहा, इसे काटने के लिए काफ़ी मेहनत चाहिए। ये आम कैंची से कट जाने वाला बैग नहीं है और इसे यूं ही बिना किसी वजह के नहीं काट दिया गया। इसके पीछे ज़रूर कोई निश्चित उद्देश्य था और तरीका भी। फिर पोयरो खिड़की के पास गए और उसे खोलकर बाहर बालकनी में निकल गए। ये कमरा घर के ऊपर और पिछवाड़े की तरफ था। नीचे एक छोटा सा बगीचा था। उन्होंने सवाल किया, यहाँ सामने के मुकाबले ज़्यादा शांति है, है ना मिस हबर्ड? जी हाँ, कुछ हद तक मिस्टर पोयरो। असल में हिकरी रोड उतने शोर शराबे वाली सड़क नहीं है और इस तरफ तो रात को बिल्लियाँ बहुत आती हैं। वो म्याऊं म्याऊं करती रहती हैं और डस्टबिन के ढक्कन को हटाने की कोशिश करती रहती हैं। पोयरो ने नीचे देखा कि वहाँ चार बड़े बड़े राख के डिब्बे थे जो पिचके हुए थे और वहाँ पर और भी कूड़ा कचरा था। ये बॉयलर घर कहाँ है? पोयरो ने पूछा। जी वो रहा उसका दरवाज़ा, नीचे कोयले वाले घर के बगल में। उस तरफ किस किस के कमरे का रुख है? इसके बगल में नाइजल चैपमैन और लेन बैटिसन के कमरे हैं मिस्टर पोयरो। और उसके बाद उसके बाद अगला घर है और लड़कियों का कमरा है। उनमें से पहला कमरा सीलिया का है और उसके बाद एलिजाबेथ जॉनस्टोन का और फिर पैट्रिशिया लेन का। वैलेरी और ज्यां टॉमलिंसन के कमरों का रुख सामने की तरफ है। पोयरो ने सिर हिलाया और कमरे में वापस आ गए। कमरे में चारों तरफ देखते हुए उन्होंने कहा, मिस हबर्ड, आपने कहा था ना कि ये रक्सैक सड़क के किनारे की एक दुकान से खरीदे गए थे। क्या आप मुझे उस दुकान का नाम बता सकती हैं? सच में मिस्टर पोयरो, जब आप मुझसे इस तरह के सवाल पूछते हैं तो मुझे बिल्कुल याद नहीं आता। मेरे ख्याल से शायद माबर्ली नाम था उसका, या फिर शायद केल्सो, इन्हीं दोनों में से कुछ था। धन्यवाद मिस हबर्ड, मैं चलता हूँ। इतना कहकर मिस्टर पोयरो घर से बाहर निकल आए। पैदल हिकरी रोड पर चलते चलते वो उसके कोने तक आए और फिर मेन सड़क तक आ गए। जिस तरह से मिस हबर्ड ने बताया था, उन्हें उस दुकान को पहचानने में कोई दिक्कत नहीं आई। वहाँ पर बड़ी मात्रा में picnic basket, rucksack, thermos flask, सभी तरह के औजार, शॉर्ट्स, बुशर्ट्स, टोपियाँ, टेंट, स्विमिंग सूट, साइकिल की लाइटें और टॉर्च वगैरह इस तरह के सामान मौजूद थे। जब उन्होंने दुकान के नाम पर ध्यान दिया तो वो ना तो केल्सो था और ना ही माबरली, बल्कि ये था हिक्स। दुकान की शो विंडो में जो चीज़ें लगी हुई थी उनको ध्यान से देखने के बाद Poirot अंदर घुसे और अपने एक झूठ मूठ के भतीजे के लिए उन्होंने एक रक्सैक की मांग की। उन्होंने अपने विदेशी अंदाज में कहा, मेरा भतीजा असल में कैंपिंग पर जाता रहता है। वो बाकी स्टूडेंट्स के साथ पैदल जाता है और अपने काम भर के सामान अपनी पीठ पर लाद कर ले जाना चाहता है। आसपास से जो कार या लॉरियां गुजरती हैं, वो उनको लिफ्ट दे देती हैं। दुकान का मालिक एक छोटे कद का आदमी था जिसके खिचड़ी बाल थे। उसने तुरंत कहा, हाँ हाँ, मैं समझ गया, हिच हाइकिंग। आजकल सभी विद्यार्थी यही करते हैं। बसों और ट्रेनों में काफ़ी पैसा खर्च हो जाता है, इसलिए वो ये तरीका अपनाते हैं। पूरे यूरोप में ये नौजवान हिच हाइकिंग करते हैं। अच्छा ये बताइए, आप किस तरह का रक्सैक चाहते हैं? ऑर्डिनरी वाला? जी हाँ, मेरे ख्याल से वही। क्या आपके पास किसी और तरह के भी हैं? Poirot ने पूछा। जी हाँ सर, मेरे पास महिलाओं के लिए हैं दो हल्के किस्म के, क्योंकि हम इसी तरह का साधारण सामान बेचते हैं। हमारी दुकान के दाम बाकी दुकानों से काफ़ी कम हैं। फिर वो कैनवास का एक भारी भरकम बैग लेकर आया, जिसे देखकर Poirot समझ गए कि ये ठीक वैसा ही रक्सैक था जैसा कि उन्होंने कॉलिन के कमरे में देखा था। उन्होंने ध्यान से बैग को देखा, कुछ बेमतलब के सवाल पूछे और फिर बैग के पैसे चुका दिए। उस आदमी ने पार्सल तैयार करते हुए कहा, ये वाले बैग हमारे यहाँ बहुत बिकते हैं। क्या यहाँ आसपास काफ़ी विद्यार्थी रहते हैं? Poirot ने सवाल किया। जी हाँ सर, यहाँ आसपास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। हाँ, शायद मैंने हिकरी रोड पर भी एक हॉस्टल देखा था। क्या वहाँ कोई स्टूडेंट्स का हॉस्टल है? Poirot ने अनजान बनते हुए सवाल किया। हाँ हाँ सर, है ना। मैंने वहाँ पर बहुत सारे लड़कों को ये रक्सैक बेचा है और लड़कियों को भी। जाने से पहले उनको जिस भी सामान की ज़रूरत होती है तो वो यहीं पर आते हैं। मेरे यहाँ बड़ी दुकानों से कम कीमत पर सामान मिलता है। ये बात मैं उनको बता देता हूँ। ये लीजिए सर, ये आपका बैग। मुझे पूरा यकीन है कि इसको इस्तेमाल करके आपके भतीजे को बहुत अच्छा लगेगा। Poirot ने उसका शुक्रिया अदा किया और अपना पार्सल लेकर चले गए। अभी वो एक आध कदम ही गए होंगे कि एक हाथ उनके कंधे पर आकर टिक गया। ये इंस्पेक्टर शार्प था। उसने कहा, मिस्टर Poirot, यहाँ पास ही में एक जगह है जहाँ अच्छा सैंडविच और अच्छी कॉफ़ी मिलती है। अगर आप ज़्यादा बिजी ना हो तो थोड़ी देर के लिए वहीं चलते हैं। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। सैंडविच वाली वो जगह करीब करीब खाली थी। दोनों अपने अपने कप प्लेट लेकर एक कोने में बैठ गए। शार्प ने विद्यार्थियों से की गई पूछताछ के नतीजे के बारे में बात करनी शुरू कर दी। उसने कहा, सिर्फ एक लड़के के खिलाफ हमें सबूत मिला है और वो है नाइजल चैपमैन। वो हॉस्टल में तीन तरह के जहर लेकर आया था, लेकिन मुझे इस बात को मानने का कोई कारण नहीं दिखाई दे रहा कि सीलिया के साथ उसकी किसी तरह की दुश्मनी थी। और मुझे इस बात पर भी शक है कि अगर उसने वाकई खून किया होता तो वो इतना खुलकर सारी बातें मुझे नहीं बताता।
उस बेवकूफ़ ने सारे जहरों को एक दराज में रखा हुआ था। और फिर इंस्पेक्टर ने एलिजाबेथ जॉनस्टोन की बताई बातों के बारे में भी Poirot को बताया और जो कुछ सीलिया ने उससे कहा था उसके बारे में भी। सारी बातें सुनने के बाद Poirot ने पूछा, क्या आपको घर की तलाशी में कुछ मिला? कुछ ऐसी चीज़ें मिली हैं मिस्टर Poirot जिनकी मुझे उम्मीद नहीं थी। जैसे क्या? जैसे ये मिस्टर Poirot कि एलिजाबेथ जॉनस्टोन जो है वो एक कम्युनिस्ट पार्टी की मेंबर है। हमें उसका पार्टी का कार्ड भी मिला। ओह, ये तो बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात है, Poirot ने कुछ सोचते हुए कहा। अच्छा, और क्या मिला आपको? मिस पैट्रिशिया लेन की ड्रॉअर में से एक रुमाल मिला मिस्टर Poirot, जिसमें हरे रंग की स्याही के दाग लगे हुए थे। Poirot के माथे पर बल पड़ गए। हरी स्याही, पैट्रिशिया लेन, तो ये हो सकता है कि उसने स्याही लेकर एलिजाबेथ के कागजों पर उंडेल दी हो और उसके बाद अपने हाथ पहुंच लिए हों। लेकिन जी हाँ मिस्टर Poirot, शार्प ने उसकी बात पूरी करते हुए कहा, लेकिन जाहिर तौर पर वो अपने प्यारे नाइजल को संदेह के घेरे में तो नहीं लाना चाहती होगी। ये भी तो हो सकता है इंस्पेक्टर कि किसी और ने उसकी ड्रॉर में वो रुमाल रख दिया हो। जी हाँ, हो तो सकता है मिस्टर Poirot. और कोई चीज़? इंस्पेक्टर शार्प ने एक पल सोचा और बोला, कुछ कागज़ वहां मिले जिनसे लगता है कि लेन बैटिसन के पिता लॉन्गवेथ वेल के पागलखाने में मरीज के रूप में भर्ती हैं। ये बात कुछ ज़्यादा महत्व की तो मुझे नहीं लगी, लेकिन मैंने सोचा कि आपको बता दूं। Poirot ने जवाब दिया, ये एक ऐसी बात है जो याद रखे जाने के लायक है। ये जानना बड़ा ही दिलचस्प होगा कि उनका ये पागलपन किस तरह का है। इंस्पेक्टर ने कहा, वैसे तो बैटिसन एक अच्छा लड़का है, लेकिन उसको गुस्सा बहुत आता है और जब आता है तो वो काबू में नहीं रहता। Poirot ने सिर हिलाया। अचानक उनको याद आया कि सीलिया ऑस्टिन ने कहा था कि वैसे तो वो कभी रक्सैक नहीं काटता, लेकिन शायद गुस्से की वजह से ऐसा कर दिया हो। तो क्या उसने लेन को रक्सैक को काटते हुए देखा था? जब उनका ध्यान टूटा तो उन्होंने सुना, इंस्पेक्टर मुस्कुराते हुए कह रहा था, और मिस्टर Poirot, मिस्टर अहमद अली के पास से काफ़ी सारा अश्लील साहित्य और पोस्ट कार्ड मिले, जिससे ये बात समझ में आती है कि वो तलाशी के नाम पर इतने गुस्से में क्यों थे। क्या हॉस्टल की तलाशी का काफ़ी विरोध हुआ था? Poirot ने पूछा। जी हाँ, एक फ्रेंच लड़की तो पगलाई हुई सी थी और जो वो एक इंडियन है चंद्रलाल, उसने तो ये धमकी दे डाली थी कि वो इस बात को इंटरनेशनल मसला बना देंगे। उसके पास से कुछ भड़काऊ पर्चे भी मिले और एक पश्चिम अफ्रीकी लड़के के पास तो बहुत सारे डरावने सामान मिले। तलाशी के वारंट की वजह से इंसानी स्वभाव का बड़ा ही मज़ेदार रूप हमें देखने को मिला। और आपने मिसेज निकोलेटिस और उनकी अलमारी के बारे में तो सुन ही लिया होगा। ब्रांडी की इतनी सारी खाली बॉटल्स मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी और वो तो हमारे ऊपर पागलों की तरह टूट ही पड़ी थी। इतना कहकर इंस्पेक्टर हंसा और फिर गंभीर होकर फिर से बोला, लेकिन हमें वो सब नहीं मिला जिसके चक्कर में हम वहां गए थे। वैलिड पासपोर्ट्स के अलावा और कुछ नहीं मिला। Poirot ने शांत स्वर में कहा, आप इस बात की उम्मीद तो नहीं ही कर सकते थे ना इंस्पेक्टर कि किसी ने नकली पासपोर्ट वहाँ आपके लिए प्लेट में सजाकर रखा हुआ होगा। क्या आपको पासपोर्ट के मामले को लेकर कभी 26 हिकरी रोड जाने का मौका मिला है पिछले छः महीने के दौरान? जी नहीं, हम तो वहाँ एक ही बार गए थे, वो भी उस दौरान जिसके बारे में आपने जिक्र किया था। इंस्पेक्टर शार्प ने पूरी बात बताई। Poirot ध्यान से सुनते रहे, फिर बोले, इस सब बात का कोई मतलब नहीं है। चीज़ों का मतलब तभी समझ में आता है इंस्पेक्टर, जब हम शुरुआत से शुरू करते हैं। शुरुआत से आपका क्या मतलब है मिस्टर Poirot? Poirot ने बड़े ही आराम से जवाब दिया, शुरुआत से मेरा मतलब है रकसैक से। इन सारी बातों की शुरुआत रकसैक से ही हुई थी। अध्याय चौदह, भाग एक। मिसेस निकोलेटिस बेसमेंट से सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आईं और फिर से चिल्लाने लगीं। इस बार उनका निशाना थे जेरोनिमो और मारिया। मिस हबर्ड परेशान हो गईं जो सीढ़ियों से उतर रही थीं। उन्हें देखकर मिसेस निकोलेटिस ने कहा, मैं हमेशा की तरह सोमवार को आऊंगी और हाँ, किसी को सोमवार की सुबह बुलवाकर मेरी अलमारी का दरवाज़ा ठीक करवा देना। इसको बनवाने का बिल पुलिस के पास जाएगा, समझी? पुलिस के पास। मिस हबर्ड ने हैरान नज़रों से उनकी तरफ देखा। और मैं ये भी चाहती हूँ मिस हबर्ड कि गलियारे में ज़्यादा पावर वाला बल्ब लगाया जाए, वहाँ इतना अंधेरा रहता है। लेकिन मिसेस निकोलेटिस, आपने ये बात पहले खास तौर पर कई बार कही है कि गलियारे में कम पावर का बल्ब लगाया जाए खर्च बचाने के लिए। तो तो क्या हुआ? वो पिछले हफ्ते की बात है, अब बात अलग है। अब वहाँ ज़्यादा पावर का ही बल्ब चाहिए मुझे। मुझे बार बार ऐसा लगता है जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा हो। मिस हबर्ड ने सोचा, क्या उसकी मालकिन नाटक कर रही थी या उसको वाकई में किसी चीज़ का या किसी इंसान का डर था? असल में उनकी ये बुरी आदत थी कि वो हर बात को बढ़ा चढ़ाकर बोलती थी, इसीलिए ये समझ में नहीं आता था कि उनकी बातों के ऊपर कितना भरोसा किया जाए। मिस हबर्ड ने सवाल किया, आप अपने आप घर चली जाएंगी या मैं आपके साथ चलूं? मैं चली जाऊंगी अपने आप। यहाँ के मुकाबले मैं वहाँ ज़्यादा सेफ रहूंगी, मुझे पता है। लेकिन आपको डर किस बात का है? आप मुझे बताइए, शायद मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। रहने दो, अब ये ड्रामे मत करो, ये तुम्हारा काम नहीं है और मैं तुम्हें कुछ बताने भी नहीं वाली हूँ। तुम मुझसे लगातार सवाल पूछती रहती हो, उनको देखकर मुझे लगता नहीं कि तुम वाकई मेरी मदद करना चाहती हो। माफ़ कीजिएगा मिसेस निकोलेटिस, अब आप मेरे ऊपर गलत इल्ज़ाम लगा रही हैं। मिसेस निकोलेटिस ने ठंडा पड़ते हुए और मुस्कुराते हुए कहा, लो अब तुमको बुरा लग गया। हाँ ठीक है, मुझे गुस्सा आता है और मैं रूखे स्वभाव वाली हूँ, लेकिन मैं बहुत तकलीफ में हूँ, तुम्हें ये दिखाई नहीं देता। और ये बात याद रखो, मैं तुम्हारे ऊपर बहुत विश्वास करती हूँ। कई बार तो मुझे समझ भी नहीं आता मेरी प्यारी मिस हबर्ड कि तुम्हारे बिना मैं क्या कर पाऊंगी। खैर अब मैं चलती हूँ, गुड नाइट। इतना कहकर वो सामने के दरवाजे से निकली और अपने पीछे दरवाज़ा बंद करके बाहर चली गईं। मिस हबर्ड उनको जाते हुए देखती रहीं। मिसेस निकोलेटिस सामने की सीढ़ियों से उतरी, गेट से बाहर हुई और फिर बाईं तरफ मुड़ गईं।
सड़क के एक कोने पर 26 नंबर से कुछ ही दूरी पर London की सबसे ज़्यादा चहल पहल वाली जगह थी, जहां बसें दौड़ रही थीं। सड़क के आखिर में ट्रैफिक लाइट थी और कोने में क्वींस नेकलेस था। मिसेस निकोलेटिस पटरी के बीचों बीच चल रही थीं और बीच बीच में इधर उधर देखती जा रही थीं, लेकिन कोई दिखाई नहीं दे रहा था। उस शाम हिकरी रोड एकदम खाली दिख रहा था। वो तेजी से क्वींस नेकलेस की तरफ बढ़ने लगीं। सतर्क नज़रों से इधर उधर देखकर वो सलोन बार में घुस गईं। उन्होंने वहां डबल ब्रांडी ऑर्डर की, जिसे पीने के बाद उनकी चेतना कुछ लौट आई। अब वो पहले की तरह डरी हुई और असहज नहीं लग रही थी। हालांकि पुलिस के ऊपर उनका गुस्सा अभी तक कम नहीं हुआ था। उन्होंने एक और ब्रांडी का ऑर्डर किया और फिर सोचने लगी। ये बड़े ही दुख की बात थी कि पुलिस को उनके गुप्त खजाने के बारे में पता चल गया था और फिलहाल वो यही उम्मीद कर रही थी कि ये बात विद्यार्थियों के बीच में ना फैले और बाकी लोगों को भी इसके बारे में पता ना चले। पता नहीं मिस हबर्ड इस बात को छुपाएंगी या नहीं। आजकल किसी के ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता। बातें फैल ही जाती हैं। जेरोनिमो को तो पता ही था। उसने शायद अपनी बीवी को भी बता दिया हो और फिर शायद सफाई वाली को भी पता चल जाए और बात और भी आगे बढ़ जाए। उनको इन सब के ऊपर बहुत तेज़ गुस्सा आ रहा था कि तभी पीछे से एक आवाज़ आई, ओह मिसेस निक, मुझे ये नहीं पता था कि ये आपका ठिकाना है। उन्होंने बोलने वाले की तरफ देखा और फिर कहा, ओह तो ये तुम हो। मुझे लगा, आपको क्या लगा मिसेस निक कि ये कौन है? कोई बदमाश भेड़िया? वैसे आप पी क्या रही हैं? एक मेरे लिए भी मंगवाइए। मिसेस निकोलेटिस ने बड़ी ही गरिमा के साथ कहा, ये बड़े ही दुख की बात है। पुलिस वालों ने मेरे घर की तलाशी ली है, सब कुछ इधर उधर कर दिया। मेरा दिल बहुत ही घबरा रहा है। मुझे अपने दिल का भी ध्यान रखना है। मैं शराब की परवाह नहीं करती, लेकिन बाहर मुझे चक्कर सा आ रहा था तो मैंने सोचा कि थोड़ी सी ब्रांडी ले लूं। ब्रांडी के जैसा और कुछ नहीं है। तुम भी यही कहती हो ना? थोड़ी देर बाद मिसेस निकोलेटिस क्वींस नेकलेस से खुशी खुशी बाहर निकल गईं। उन्होंने तय किया कि वो बस से नहीं जाएंगी। रात काफ़ी खुशनुमा थी और ठंडी हवा उनके लिए बेहतर रहेगी। उनके पैर लड़खड़ा तो नहीं रहे थे, लेकिन इधर उधर पड़ रहे थे। अगर एक ब्रांडी कम ली होती तो शायद ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन जल्दी ही हवा उनके हैंगओवर को कम कर देगी। आखिरकार अगर कोई औरत अपने कमरे में बैठकर शराब पीना चाहती है तो इसमें गलत क्या है? वो ऐसा क्यों नहीं कर सकती? इसका मतलब ये नहीं था कि उन्होंने कभी भी खुद को नशे की हालत में सबके सामने आने दिया था। वैसे भी कभी उनको ज़्यादा नशा चढ़ा ही नहीं। लेकिन जो भी हो, अगर लोगों को ये बात पसंद नहीं आती है और वो कुछ कहते हैं तो वो उन सबको बाहर का रास्ता दिखा देंगी। उन्होंने अपना सिर झटका और अचानक झूमती हुई वो एक पोल के सामने आ गईं। इसमें कोई शक नहीं था कि उनका सर बुरी तरह से चक्कर खा रहा था। शायद उनको वहाँ कुछ देर दीवार से टिक कर खड़े हो जाना चाहिए। अगर वो एक दो पल के लिए अपनी आंखों को बंद कर लें तो वो थोड़ा बेहतर महसूस करेंगी। और उन्होंने ऐसा ही किया। भाग दो। पुलिस कांस्टेबल बॉट अपनी बीट में चक्कर लगा रहा था कि एक मरियल सा क्लर्क वहां आया। उसने कहा, ऑफिसर, वहां पर कोई औरत है। मुझे लगता है वो शायद बीमार है। वो वहां ढेर पर लेटी हुई है। पुलिस वाला तेजी से उस तरफ चलने लगा। उसने ऊपर चढ़कर देखा तो ब्रांडी की तेज गंध से उसका शक पक्का हो गया। ओह, इसे तो उल्टी हो गई है। कोई बात नहीं सर, हम देख लेंगे। भाग तीन। Hercule Poirot ने इतवार सुबह का नाश्ता खत्म किया और अपनी मूछों से चॉकलेट के निशान मिटाकर बैठक में चले गए। मेज पर अच्छी तरह से सजाकर चार रक्सैक रखे हुए थे। सबके साथ उनके बिल थे। पोयरो ने जो रक्सैक खरीदा था उन्होंने उसे भी निकालकर उनके साथ रख दिया और इसका नतीजा काफ़ी दिलचस्प रहा। जो रक्सैक उसने मिस्टर हिक्स की दुकान से खरीदा था वो बाकियों से किसी भी तरह से हल्का या कम नहीं लग रहा था, लेकिन रेट में ये काफ़ी सस्ता था। ये बात बड़ी ही दिलचस्प है, Hercule Poirot ने अपने आप से कहा और फिर सारे रक्सैकों को घूरने लगे। फिर उन्होंने उनको हाथ में उठाकर जांच करना शुरू किया, अंदर बाहर से, ऊपर नीचे से, हर तरफ से। फिर वो उठे, बाथरूम में गए और वहां से एक छोटा सा चाकू लेकर आए। उन्होंने बारी बारी से सब रक्सैकों के ऊपर हमला किया। फिर उन्होंने बैठकर ये देखा कि उनके हमलों से कितना नुकसान हुआ था। फिर उन्होंने टेलीफोन का रिसीवर उठाया और इंस्पेक्टर शार्प का नंबर मिलाया। मैं आपसे दो बातें पूछना चाहता हूं इंस्पेक्टर। आपने कल ये कहा था कि पिछले तीन महीनों में हिकरी रोड में पुलिस ने कुछ जांच की थी। क्या आप मुझे वो तारीख ठीक ठीक बता सकते हैं और ये भी कि दिन के किस वक्त वो जांच की गई थी? ये तो बड़ी ही आसान बात है मिस्टर पोयरो, फाइल में सब कुछ दर्ज होगा, मैं अभी देखकर आपको बताता हूँ। कुछ पल बाद में ही इंस्पेक्टर फिर से फोन पर आया और बोला, पहली जांच इसलिए की गई थी कि कोई इंडियन विद्यार्थी भड़काऊ पर्चे बांट रहा था। ये जांच हुई थी 18 दिसंबर को साढ़े तीन बजे। ये तो काफ़ी पुरानी बात हो गई, मिस्टर पोयरो ने कहा। दूसरी जांच थी 24 फरवरी को साढ़े पाँच बजे। ये कैम्ब्रिज के मिस्टर एलिस कॉम्ब के मामले में की गई थी। फिर पश्चिम अफ्रीका के एक छात्र विलियम रॉबिन्सन की पुलिस को तलाश थी, शेफील्ड पुलिस को। उसके सिलसिले में 6 मार्च को 11 बजे सुबह पुलिस वहां गई थी। शुक्रिया इंस्पेक्टर, मिस्टर पोयरो ने कहा। आपको क्या लगता है मिस्टर पोयरो कि इन सारी बातों का आपस में कोई संबंध है? पोयरो ने बीच में ही टोक दिया, अरे नहीं नहीं इंस्पेक्टर, इनके बीच कोई संबंध नहीं है। असल में मेरी दिलचस्पी सिर्फ दिन और समय जानने में थी। आपका मतलब मैं समझा नहीं मिस्टर पोयरो। मैंने रक्सैक को काट दिया है मेरे दोस्त, और ये बहुत ही दिलचस्प है।
इतना कहकर Poirot ने फ़ोन बंद कर दिया। फिर उन्होंने अपनी जेब से वो नई लिस्ट निकाली जो मिस हबर्ड ने उनको एक दिन पहले ही दी थी। वो इस तरह से थी। रकसैक लेन बैटसन, बिजली के बल्ब, ब्रेसलेट जैनवी, हीरे की अंगूठी पैट्रिशिया, पाउडर जेनेवी, शाम के जूते सैली, लिपस्टिक एलिजाबेथ जॉनस्टोन, कान के झुमके Valerie, stethoscope Len Bateson, bath salt पता नहीं किसका, स्कार्फ टुकड़े टुकड़े Valerie, pant Colin, cookery book पता नहीं किसकी, boracic powder Chandralal, costume pin Sally, Elizabeth के कागज़ पर स्याही उंडेलना। अंत में लिखा था, इससे बेहतर मैं और नहीं सोच पाई। हो सकता है अभी भी इसमें कहीं कोई फ़र्क हो। मिस हबर्ड। Poirot लिस्ट की तरफ़ काफ़ी देर तक देखते रहे, फिर बुदबुदाए, निश्चित रूप से हमें उन चीज़ों को हटाना पड़ेगा जो मायने नहीं रखती हैं। उनको इस बात का अंदाज़ा था कि इस काम में उनकी मदद कौन कर सकता था। आज इतवार का दिन था। ज़्यादातर विद्यार्थी उस समय घर में ही होंगे। उन्होंने 26 हिकरी रोड का नंबर मिलाया और कहा कि वो मिस वैलरी हॉबहाउस से बात करना चाहते हैं। थोड़ी ही देर में वो लाइन पर आ गई। जी, कहिए मिस्टर Poirot, मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? मैं आपके साथ थोड़ी देर बात करना चाहता हूँ मिस। क्या ऐसा संभव हो सकता है? जी हाँ, ज़रूर। ठीक है, तो मैं हिकरी रोड आ रहा हूँ। ठीक है मिस्टर Poirot, मैं आपका इंतज़ार कर रही हूँ। मैं जेरोनिमो से कह दूंगी कि वो आपको लेकर मेरे कमरे में आ जाए। संडे के दिन यहाँ काफ़ी शोर शराबा रहता है। शुक्रिया मिस हॉबहाउस। थोड़ी ही देर में Poirot 26 हिकरी रोड पर पहुंच गए। जेरोनिमो जेरोनिमो ने दरवाज़ा खोला और झुककर उनका स्वागत करते हुए फुसफुसाया, मैं आपको चुपचाप मिस वैलरी के पास ले चलता हूँ। अपने होठों पर उंगली रखे हुए वो सीढ़ियों के रास्ते एक बड़े से कमरे में उनको ले गया, जिसका रुख हिकरी रोड की तरफ था। कमरा काफ़ी अच्छी तरह से सजा हुआ था और उसमें आराम के काफ़ी सामान थे। एक दीवान बेड था जिसके ऊपर पुरानी मगर खूबसूरत ईरानी दरी बिछी थी और उसके साथ ही एक वॉलनट की टेबल थी जो देखने से 26 हिकरी रोड के सामान जैसी नहीं लगती थी। वैलरी उनका स्वागत करने के लिए वहां खड़ी थी। वो थकी हुई लग रही थी और उसकी आंखों के आसपास काले घेरे बने हुए थे। Poirot ने उसका अभिवादन किया। वैलरी मुस्कुराई और बोली, यहाँ मेरा समय काफ़ी अच्छा बीता है। मुझे यहाँ करीब तीन साल हो गए। मैंने यहाँ कुछ अपना सामान भी खरीदा है। क्या आप पढ़ाई करती हैं मैम? अरे नहीं मिस्टर Poirot, मैं तो नौकरी करती हूँ। क्या कॉस्मेटिक बनाने की कंपनी में? जी हाँ, मैं सबरीना फेयर के बायर्स में से एक हूँ। वो एक ब्यूटी सैलून है। असल में मेरा कुछ पैसा उस धंधे में लगा हुआ है। हम ब्यूटी ट्रीटमेंट के अलावा साथ में और भी काम करते हैं। यही मेरा बिजनेस है। क्या आप पेरिस और बाकी जगहों पर भी जाती रहती हैं? जी हाँ मिस्टर Poirot, महीने में एक बार और कई बार इससे ज़्यादा। क्या इंस्पेक्टर शार्प ने आपसे पूछताछ की थी? जी हाँ, की थी।
और आपने उनको वो सब बता दिया था जो आप जानती हैं? जी हाँ, बिल्कुल। ओह, तब तो ये बड़ी ही हैरानी की बात है। वेलरी उनकी तरफ व्यंग्य से देखने लगी। मैंने इंस्पेक्टर शार्प को क्या जवाब दिए थे ये आपने तो नहीं सुने, तो आप इस बारे में कुछ भी कैसे कह सकते हैं मिस्टर Poirot? दरअसल मुझे ऐसा लगा मिस वैलेरी, मेरे इस दिमाग में ऐसे छोटे छोटे विचार आते रहते हैं, बस इतनी सी बात है। मिस्टर Poirot अक्सर जानबूझकर इस तरह की चालाकियां करते रहते थे, लेकिन वैलेरी पर उनकी इन बातों का कोई असर नहीं पड़ा। वो सीधे उनको घूरती रही और फिर बोली, अगर आप सीधे सीधे असल बात पर आएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा मिस्टर Poirot. ठीक है मिस हॉबहाउस, हम ऐसा ही करते हैं। इतना कहकर मिस्टर Poirot ने अपनी जेब से एक पैकेट निकाला। क्या आप बता सकती हैं मिस कि इस पैकेट में क्या है? मैं कोई खुदा नहीं हूँ मिस्टर Poirot. बंद पैकेट में क्या है ये भला मैं कैसे बता सकती हूँ? मिस हॉबहाउस, ये वो अंगूठी है जो मिस पैट्रिशिया लेन के पास से चोरी हो गई थी। सगाई की अंगूठी? मेरा मतलब है उसकी माँ की सगाई की अंगूठी। लेकिन ये आपके पास कैसे आई? मैंने उससे एक दो दिन के लिए उधार मांगी थी। असल में मेरी दिलचस्पी इस अंगूठी में थी, इसके गायब होने, फिर दोबारा प्रकट हो जाने और इसके बारे में किसी और चीज़ में मेरी काफ़ी दिलचस्पी थी। इसीलिए मैंने मिस लेन से कहा था कि वो इसे मुझे उधार दे दें और वो तुरंत तैयार हो गई। फिर मैं इसे अपने एक जौहरी दोस्त के पास लेकर गया। मैंने उससे कहा कि वो देखकर बताए कि इसमें जो हीरा लगा है वो असली है या नकली। वो काफ़ी बड़ा पत्थर था, उसके दोनों तरफ छोटे छोटे स्टोन्स लगे हुए थे। आपको याद है मिस? जी नहीं, मुझे ठीक से याद नहीं है मिस्टर Poirot. लेकिन आपने उसे देखा तो था, वो आपकी सूप की प्लेट में मिली थी ना? जी हाँ, मेरी ही सूप की प्लेट में मिली थी। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं तो करीब करीब उसे खा ही गई थी। वैलेरी ने हल्के से हंसते हुए कहा, जैसा कि मैंने आपको बताया मिस, मैं इसे लेकर अपने एक जौहरी दोस्त के पास गया था और मैंने उससे इसमें लगे हीरे के बारे में पूछा। आपको पता है उसका जवाब क्या था? मुझे भला कैसे पता हो सकता है मिस्टर Poirot? उसका जवाब ये था मिस कि इसमें जो पत्थर लगा है वो हीरा नहीं है बल्कि जरकॉन है, वाइट जरकॉन। ओह, तो आपका मतलब ये है कि पैट्रिशिया को लगा कि उसकी अंगूठी में हीरा जड़ा था जबकि वो जरकॉन है। वैलेरी की आवाज़ में हल्की सी अनिश्चितता थी। Poirot अपना सिर हिला रहे थे। नहीं, मेरा मतलब ये बिल्कुल नहीं है मिस, ये सगाई की अंगूठी है, वो भी पैट्रिशिया लेन की माँ की। मिस लेन एक जवान लड़की हैं, अच्छे परिवार की हैं और उनके परिवार के लोग उस समय काफ़ी अच्छी हालत में रहे होंगे।
उस तरह के परिवारों में सगाई की अंगूठी पर अच्छे खासे पैसे खर्च किए जाते हैं। हीरे की अंगूठी या ऐसी अंगूठी जिसमें कोई और दूसरे कीमती रत्न लगे हों। मुझे पक्के तौर पर यह लगता है कि मिस लेन के फादर ने उसकी माँ को एक महंगी सगाई की अंगूठी दी होगी और इसीलिए मुझे ऐसा लगता है मिस कि इस अंगूठी के हीरे को बाद में नकली पत्थर से बदल दिया गया है। वैलेरी ने धीरे से जवाब दिया, मुझे आपकी ये बात ठीक नहीं लगती मिस्टर Poirot. मुझे तो लगता है कि पैट से शायद अंगूठी का हीरा खो गया होगा और उसके पास हीरा लगवाने के पैसे नहीं होंगे, इसलिए उसने इसमें जरकॉन लगवा दिया होगा। हो सकता है आपकी बात सही हो मिस, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये संभव था। मुझे तो ये लगता है कि ये अंगूठी मिस सीलिया ने ली होगी और उसके बाद उन्होंने इसमें हीरे की जगह जरकॉन लगवाकर इसे वापस रख दिया होगा। वैलरी तनकर बैठ गई। आपको लगता है मिस्टर Poirot कि सेलिया ने जानबूझकर हीरा चुरा लिया? Poirot ने ना में सिर हिलाया और बड़े ही आराम से बोले, नहीं मिस, मुझे ये नहीं लगता कि सेलिया ने हीरा चुरा लिया। मुझे लगता है कि हीरा आपने चुरा लिया। वैलरी हॉबहाउस की सांसें तेज हो गईं। अच्छा, आपको ऐसा लगता है मेरे बारे में? लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपके पास इस बात का कोई सबूत है। आप यूं ही बेसिर पैर की हाँक रहे हैं। नहीं मिस हॉबहाउस, मैं बेसिर पैर की नहीं हाँक रहा। मेरे पास सबूत है। अंगूठी जब वापस मिली तो सूप की प्लेट में मिली। मैंने एक शाम यहाँ खाना खाया था। मैंने इस बात पर ध्यान दिया था कि सूप किस तरह से परोसा गया था। वो एक ढक्कन वाले डोंगे से बगल वाली मेज़ पर परोसा गया था। इसीलिए अगर किसी को वो अंगूठी अपनी सूप की प्लेट में मिलती तो या तो उसे सूप परोसने वाले ने रखा होता, यानी जेरोनिमो ने, या फिर उस आदमी ने जिसकी वो सूप प्लेट थी। और मुझे नहीं लगता कि ये काम जेरोनिमो का था। मुझे लगता है कि आपने इस तरह से अंगूठी को वापस करने की चाल चली ताकि आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम ना आए। अगर मैं आपकी आलोचना करना चाहूँ तो कह सकता हूँ कि आपका ये नाटकीय रूप बड़ा ही हास्यास्पद था। अंगूठी को देखना, फिर हैरानी से चिल्लाना। मुझे लगता है कि आपने तरीका तो सोचा मिस, लेकिन आप ये नहीं समझ पाई कि आपने ऐसा करते हुए खुद को ही धोखा दे दिया। वैलेरी ने बड़ी ही ढिठाई से कहा, आपका हो गया या अभी कुछ और ड्रामा बाकी है? अभी तो बहुत कुछ बाकी है मिस। देखिए, उस शाम जब सीलिया ने ये मान लिया कि उसने चोरी की थी तो मैंने कुछ छोटी छोटी बातों पर ध्यान दिया। उदाहरण के लिए, इस अंगूठी के बारे में बोलते हुए उसने कहा था, मुझे पता नहीं था कि ये इतनी कीमती थी। जैसे ही मुझे पता चला मैंने उसे लौटाने की तैयारी की। तो अब सवाल ये है मिस वैलेरी कि उसे पता कैसे चला? उसे ये बात किसने बताई कि वो अंगूठी इतनी महंगी थी? और फिर स्कार्फ के काटे जाने के मामले पर मिस सेलिया ने ये कहा था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, वैलेरी को बुरा नहीं लगा। तो अब सवाल ये है कि आपको इस बात का बुरा क्यों नहीं लगा जबकि आपका एक अच्छा खासा स्कार्फ काट डाला गया था? मुझे उसी समय ये बात समझ में आ गई थी कि ये चोरी का सारा खेल उसके क्लेप्टोमैनियाक होने की बात, ये सब उसके लिए किसी और ने सोचा था। किसी ऐसे आदमी ने जो सीलिया से ज़्यादा होशियार था और जिसे साइकोलॉजी की भी अच्छी समझ थी। आपने उसे बताया कि वो अंगूठी महँगी थी। आपने उसे उससे लिया और उसकी वापसी का इंतज़ाम कर दिया। इसी तरह ये भी आपका सुझाव था कि वो आपके स्कार्फ को काट डाले। वैलरी ने तीखे स्वर में कहा, ये सब कहानियाँ आपने बनाई हैं और ये सब बेसिर पैर की बातें हैं। इंस्पेक्टर ने भी मुझे यही कहा था कि सीलिया को ये सब करने के लिए मैंने सिखाया था और मैंने उनको साफ साफ कह दिया था कि ये सब बकवास है। Poirot ने बड़ी ही शांति से कहा, और आपको लगता है कि वही बात आप मुझे कहेंगी मिस, और मैं उसे मान लूँगा? वैलेरी दो एक पल उनको देखती रही, फिर हंस पड़ी। उसने अपना सिगरेट बुझाया और पीछे कुशन पर आराम से बैठ गई। फिर वो बोली, आप सही कह रहे हैं, उसे मैंने ही सिखाया था। क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ मिस कि आपने ऐसा क्यों किया था? हाँ, बिल्कुल पूछ सकते हैं। मैंने ऐसा सिर्फ इसलिए किया था क्योंकि मेरा स्वभाव बहुत ही अच्छा है, परोपकारी है। सीलिया के मन में कॉलिन को लेकर गहरी भावनाएँ थीं, लेकिन वो उसकी तरफ देखता भी नहीं था। उसको ये सब कुछ अजीब लगता था। वो ऐसा लड़का है जो अपनी भावनाओं को छिपा कर रखता है और कभी भी उनको किसी के सामने नहीं आने देता। इसलिए मैंने सोचा कि बड़ा ही मज़ा आएगा अगर उसे बेवकूफ़ बनाकर उसके खोल से बाहर निकाला जाए। मुझे ये देखना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था कि सीलिया इतनी बेचारी सी दिखे, इसलिए मैंने उसे पकड़ा, उससे बातें की, उसको सारी योजना समझाई और उसे ऐसा करने के लिए कहा। वो थोड़ी घबराई हुई थी, लेकिन मैं पूरे जोश में थी। उस बेवकूफ़ ने शुरू शुरू में ये किया कि उसको बाथरूम में पैट की अंगूठी मिली और उसने उसे चुरा लिया। वो अंगूठी बड़ी ही महँगी थी, उसे लेकर खूब हो हल्ला मचता और फिर पुलिस आ जाती और सारा मामला गंभीर हो जाता। इसीलिए मैंने उसे अंगूठी ले ली और कहा कि मैं उसे किसी तरह से वापस लौटा दूँगी और उसको ये भी समझाया कि आगे से वो ऐसी कीमती चीज़ों को ना चुराए, बल्कि छोटी मोटी चीज़ों पर ही हाथ डाले ताकि वो किसी तरह की मुश्किल में ना पड़े। लेकिन काश मैंने ऐसा नहीं किया होता। लेकिन इसके पीछे मेरा कोई गलत इरादा नहीं था। Poirot ने एक गहरी सांस ली और बोले, मैंने भी यही सोचा था। और अब हम पैट्रिशिया की अंगूठी के मामले पर आते हैं। सेलिया ने अंगूठी आपको दे दी। आपको इसे कहीं खोजने का बहाना करके पैट्रिशिया को लौटाना था। लेकिन फिर क्या हो गया? आपके पास पैसे की तंगी थी या फिर कोई और बात थी? वैलेरी ने हल्के से गर्दन हिलाई और बोली, मुझे लगा था कि मैं इस मामले में साफ बच जाऊँगी। मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि मुझे जुआ खेलने की आदत है। ये एक ऐसी चीज़ होती है जिसकी आपको लत लग जाती है और आप उसके बारे में कुछ कर नहीं सकते। मैं एक छोटे से क्लब मेफेयर से जुड़ी हुई हूँ ओह, शायद मुझे ये बात आपको नहीं बतानी चाहिए थी। मैं नहीं चाहती कि वहाँ पुलिस की रेड पड़े या इसी तरह की कोई और बात हो। बात यह है कि मैं उस क्लब से जुड़ी हुई थी। मैं वहाँ एक के बाद एक बाजी हारती चली गई। मेरे पास पैट की अंगूठी थी। संयोग से मैं एक जौहरी की दुकान के सामने से गुजर रही थी, जहाँ मुझे जरकॉन की एक अंगूठी दिखी। मैंने मन में सोचा, अगर हीरे को सफ़ेद जरकॉन से बदल दिया जाए तो किसी को ये बात पता नहीं चलेगी। मैं लालच में आ गई और उसमें फंस गई। मैंने हीरे की कीमत लगवाई और उसे बेच दिया और अंगूठी में उसकी जगह जरकॉन लगवा दिया। और उस रात मैंने ऐसा नाटक किया जैसे अंगूठी मेरे सूप में पड़ी मिली हो। मैं मानती हूँ कि यह बेवकूफ़ी की बात थी। अब तो आप सब कुछ जान ही गए हैं, लेकिन ईमानदारी से कहूँ तो मैंने ये कभी नहीं चाहा था कि सीलिया के ऊपर इसका इल्ज़ाम आए। Poirot ने अपना सिर हिलाया और बोले, नहीं नहीं, मैं समझ सकता हूँ। ये तो बस एक मौका था जो आपके रास्ते में आ गया। आपको ये बात आसान लगी और आपने वही कर दिया। लेकिन मिस, आपने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। वैलरी दुखी स्वर में फूट पड़ी। मैं समझती हूँ कि मुझसे गलती हुई है, लेकिन अब इससे क्या फ़र्क पड़ता है? आप चाहें तो मुझे फंसा सकते हैं। पैट से कह दीजिए, इंस्पेक्टर से भी कह दीजिए, पूरी दुनिया को कह दीजिए, लेकिन उससे भला क्या होने वाला है? उसे ये कैसे पता चलेगा कि सेलिया को किसने मारा? Hercule Poirot अपनी जगह से खड़े हो गए और बोले, ये बात कोई नहीं जानता कि किस बात से किस बात में कब मदद मिल सकती है। हमें रास्ते से उन बातों को साफ करना है जिनका इस बात से ताल्लुक नहीं है और जिनकी वजह से इस मामले में उलझन बढ़ सकती है। मेरे लिए इस बात को जानना बहुत ज़रूरी था कि सीलिया ने जो किया उसके लिए उसे किसने उकसाया था। अब मुझे इस बात का पता चल गया है। जहां तक इस अंगूठी की बात है, आप मिस पैट्रिशिया के पास खुद जाइए और उनको बता दीजिए कि आपने क्या किया है और थोड़ी बहुत संवेदना भी प्रकट कर दीजिए। वैलेरी ने बुरा सा मुंह बनाया, फिर बोली, ठीक है, मैं पैट के पास जाकर उससे माफ़ी मांग लूँगी। वो अच्छी लड़की है। मैं उसे कह दूँगी कि जब मेरे पास इतने पैसे हो जाएंगे तो मैं उसमें हीरा लगवा दूंगी। यही चाहते हैं ना आप? जी हाँ मिस, मैं यही चाहता हूँ और इसी की सलाह दूंगा आपको। तभी दरवाज़ा खुला और मिस हबर्ड हड़बड़ाई हुई अंदर आईं। उनकी सांसें तेज़ तेज़ चल रही थीं और चेहरे के भाव बहुत ही डरावने थे। उनको देखकर वैलरी जोर से चिल्लाई, क्या हुआ माँ, क्या हुआ? मिस हबर्ड कुर्सी में जैसे गिर पड़ी। मिसेस निकोलेटिस। मिसेस निक? क्या हुआ उनको? वो मर गई। मर गई? कब, कैसे? ऐसा लगता है कि कल रात उनको सड़क से उठाया गया था। वो लोग उनको लेकर पुलिस स्टेशन गए। उनको लगा कि वो नशे में है। उससे पहले वो पी रही थी, लेकिन वो तो मर गई। ओह, बेचारी मिसेस निक।
वैलरी ने कहा। उसकी आवाज़ कांप रही थी। Poirot ने सहज होकर कहा, क्या आपको उनसे लगाव था मिस? ये कहना तो मुश्किल है मिस्टर Poirot, वो काफ़ी बदमाश किस्म की औरत थी। लेकिन हाँ, जब मैं पहली बार यहाँ आई थी तीन साल पहले, तब वो इतनी गुस्सैल नहीं होती थी जितनी कि वो बाद में हो गई थी। वो अच्छी औरत थी जिनके साथ बैठना अच्छा लगता था, गर्मजोशी दिखाने वाली। लेकिन पिछले एक साल में वो काफ़ी बदल गई थी। फिर वैलरी ने मिस हबर्ड से पूछा, मेरे ख्याल से ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्होंने काफ़ी पीना शुरू कर दिया था। उनके कमरे से बहुत सारी बॉटल्स मिली थी ना? मिस हबर्ड पहले तो झिझकी, फिर फूट पड़ी। हाँ, मिली थी, और पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है जैसे उनकी मौत के लिए मैं दोषी हूँ। मैंने ही उनको कल रात अकेले जाने दिया था। वो किसी बात से डर रही थी। डर रही थी? Poirot और वैलरी एक साथ बोल पड़े। मिस हबर्ड ने दुख से सिर हिलाया और बोली, हाँ, वो बार बार कह रही थी कि वो सेफ नहीं थी। मैंने उनसे पूछा भी, कई बार पूछा कि वो किस बात से डरी हुई थी, लेकिन उन्होंने मुझे डांट दिया। कोई नहीं कह सकता कि उनकी उस बात में कितनी सच्चाई थी। लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि उनकी मौत नॉर्मल नहीं है, कि शायद उनका कत्ल हुआ है। इससे आगे की कहानी के लिए सुने हिकरी डिकरी डॉक का चौथा और आखिरी भाग।